हेलो स्टूडेंट्स, तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NEET 24 physics यानी भौतिक शास्त्र के पेपर की, इसका सॉल्यूशन और इसका एनालिसिस, और वो भी हिंदी भाषा में। तो ये चैनल भी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए स्टार्ट किया है, क्योंकि मैं देखता हूँ कि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स बहुत स्ट्रगल करते हैं, ना तो क्वालिटी का उनको स्टडी मटेरियल बाहर मिल पाता है और ना ही उनको कोई बहुत फिक्र के साथ पढ़ाता है। तो केवल भाषा ज्ञान के कारण, योग्यता के कारण नहीं, केवल भाषा की वजह से वो बहुत सफ़र करते हैं। तो मैंने एक प्रयास किया है हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स की हेल्प करने के लिए ये चैनल स्टार्ट किया है। आपका यदि सपोर्ट मिला तो JEE भी, NEET भी, पूरी Physics इवन बोर्ड एग्जाम्स की भी आप मुझसे पढ़ सकते हैं इस चैनल पर। तो ज़्यादा बातें नहीं करेंगे। हम क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं हिंदी मीडियम में यानी हिंदी भाषा में NEET यूजी 2024 का पेपर। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, सेक्शन ए। तो आपको पता होगा सेक्शन ए में होते हैं 35 क्वेश्चंस और सेक्शन बी में 15 क्वेश्चंस होते हैं, जिनमें से कोई 10 आपको अटेम्प्ट करना होते हैं। सेक्शन ए के पूरे क्वेश्चंस कंपलसरीली अटेम्प्ट करना होते हैं, सेक्शन बी में कोई भी 10, टोटल 45 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करना होते हैं लगभग एक घंटे में। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, एक वर्नियर कैलिपर्स में वर्नियर पैमाने के एन प्लस वन खानों का मान मुख्य पैमाने के एन खानों के मान के बराबर है। यदि मुख्य पैमाने के एक खाने का मान 0.1 मिलीमीटर हो तो वर्नियर नियतांक सेंटीमीटर में है। तो एक इंफॉर्मेशन तो यहाँ दी हुई है, वर्नियर के एन प्लस वन खानों का मान, N plus one vernier scale division मतलब वर्नियर पैमाने के एक खाने का मान, तो एन प्लस वन वर्नियर खानों का मान मुख्य पैमाने के एन खानों के बराबर है। एमएसडी मतलब मेन स्केल डिवीजन, मुख्य पैमाने के एक खाने का मान। तो ये इंफॉर्मेशन हमको दी हुई है। फिर बोला है कि वन एमएसडी, ये जो मुख्य पैमाने का एक खाना है वो कितने का है, वो है 0.1 मिलीमीटर का। 0.1 मिलीमीटर का है मुख्य पैमाने का एक खाना। हमको चाहिए क्या है, वर्नियर नियतांक, मतलब हमको ज्ञात करना है अल्पतमांक, लीस्ट काउंट या वर्नियर नियतांक, वर्नियर कांस्टेंट, और वो भी किसमें, सेंटीमीटर में। यहाँ ध्यान देना पड़ेगा। अब आपको पता होगा कि अल्पतमांक, अल्पतमांक या वर्नियर नियतांक, अल्पतमांक वो कितना होता है, लीस्ट काउंट वो होता है मुख्य पैमाने के एक खाने का मान माइनस वर्नियर के एक खाने का मान।
तो जिन लोगों ने अभी ये पेपर दिया है अभी 2024 में, वो अपने आंसर चेक करेंगे और जो 25 में देने वाले हैं वो पूरी बातें ध्यान से सुनेंगे, कहाँ पर गड़बड़ होती है। यहाँ पर ये फॉर्मूला लग रहा था MSD माइनस VSD, मतलब मुख्य पैमाने के एक खाने का मान माइनस वर्नियर के एक खाने का मान। अब MSD हमको मालूम है, VSD को हम यहाँ से ज्ञात करके यहाँ सब्सटीट्यूट कर देते हैं इस इंफॉर्मेशन से। ये जो हमको दी हुई है इंफॉर्मेशन, इससे VSD को कितना लिख सकते हैं, n upon n plus one, n upon n plus one, क्या MSD। ये मैंने मान रख दिया VSD का, वर्नियर के एक खाने का मान। N प्लस वन को उधर ले जाएंगे तो n upon n plus one M S D हो जाएगा। अब इसमें से MSD कर देते हैं कॉमन, MSD कर देते हैं कॉमन, जिसका मान हमको पता है। तो यहाँ क्या मिलेगा, LCM लेने पर, लघुत्तम लेने पर ये होगा n प्लस वन, इधर आएगा n प्लस वन माइनस n। इसको सॉल्व करना है, n cancel, one upon n plus one M S D आ गया। ये मिला हमको वर्नियर नियतांक। वर्नियर नियतांक कितना आ गया, one upon one upon n plus one, one upon n plus one, और वो भी साथ में क्या है MSD, इसका मान डाल देते हैं यहाँ पॉइंट वन, पॉइंट वन पर यह आएगा किसमें, यह आंसर आएगा अभी मिलीमीटर में। यह है मिलीमीटर में, मतलब एक बटे दस एन प्लस वन, इसको ब्रैकेट में कर देते हैं। पर हमें आंसर किस में चाहिए, सेंटीमीटर में। ये किस में आया है, मिलीमीटर में, तो एक दस से और डिवाइड कर देंगे इसको, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा one upon hundred n plus one. तो ऑप्शन टू करेक्ट हो गया। तो वर्नियर का क्वेश्चन आया, नेक्स्ट ईयर हो सकता है स्क्रू गेज का क्वेश्चन आए। जनरली ये दोनों टॉपिक्स बच्चे छोड़ देते हैं, तो वर्नियर का और स्क्रू गेज दोनों का वीडियो है। JEE मेन में आए हुए क्वेश्चंस का भी एक वीडियो है, वो आपको देख लेना चाहिए। तो हिंदी में भी अभी मैं बनाने वाला हूँ, <clears throat> पर इंग्लिश में भी उस वीडियो को देख लें आप दोनों को। तो वर्नियर या स्क्रू गेज का एक क्वेश्चन कंपलसरीली निश्चित रूप से आता ही आता है। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। मैं फिर से एक बार बोलता हूँ, हमसे कहा है कि n plus one, n plus one vernier पैमाने के खाने n मुख्य पैमाने के खानों के बराबर है। ये इंफॉर्मेशन दी हुई है। अब आप ये फॉर्मूला याद रखना लीस्ट काउंट का, अल्पतमांक का, वो होता है मुख्य पैमाने के एक खाने का मान माइनस वर्नियर के एक खाने का मान, और मुख्य पैमाने के एक खाने का मान पॉइंट वन एम एम दिया हुआ है, तो यहाँ क्या करेंगे, VSD की जगह यहाँ से एमएसडी की टर्म्स में ये निकाल लेंगे, N upon N plus one M S D. M S D किया हमने कॉमन, ये हमें दिया हुआ था one by ten, one by ten या point one upon N plus one M M, ये आ गया हमारे पास में वर्नियर नियतांक। पर यदि जल्दबाजी में इस पर यदि आपका ध्यान नहीं गया तो हो सकता है, इसमें तो नहीं है हालांकि वो ऑप्शन, पर one upon ten into N plus one बोला होता तो हो सकता है गलती से आप उसको टिक कर देते, इसलिए यहाँ भी ध्यान देना जरूरी है। इसका मतलब क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना चाहिए। तो सेंटीमीटर में आगे भी आपको बताऊंगा, कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो जल्दबाजी में गलत हो सकते थे। One upon hundred N plus one centimetre, यानी ऑप्शन टू इसका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, यदि यंग द्विझिरी प्रयोग में, मतलब ये क्वेश्चन कहाँ का है, यह है तरंग प्राकाशिकी का, वेव ऑप्टिक्स का। तो यंग के द्विस्लिट प्रयोग का के बारे में बात हो रही है, उसमें एक वर्णी स्रोत को श्वेत प्रकाश से परिवर्तित कर दिया गया। पहले कैसा था वो, मोनोक्रोमेटिक, एक वर्णी जो आप पढ़ते हैं, जैसे केवल लाल या केवल येलो, पीले रंग के प्रकाश से प्रज्वलित करेंगे हम या स्लेटों को इल्यूमिनेट करेंगे तो हमको एक फ्रिंज पैटर्न दिखाई देता है। केवल रेड से करेंगे तो रेड ब्लैक, मतलब लाल और काली फ्रिंजेस हमको दिखाई देती हैं। यदि केवल लाल से करेंगे उसको कहते हैं मोनोक्रोमेटिक, यानी एक वर्णी प्रकाश। तो एक वर्णी प्रकाश का जो फ्रिंज पैटर्न होता है वो तो कैसा होता है, एक लाल पट्टी फिर एक काली फिर एक लाल फिर एक काली, इस तरह का फ्रिंज पैटर्न दिखाई देता है। पर क्या किया यहाँ पर, <clears throat> एक वर्णी की जगह अब श्वेत प्रकाश यूज किया, मतलब ही white light. White light use करेंगे यदि तो फ्रिंज पैटर्न कैसा होगा ये हमसे पूछा हुआ है। व्यतिकरण प्रारूप मतलब इंटरफेरेंस पैटर्न अदृश्य हो जाएगा। कुछ रंगीन फ्रिंजों से घिरी एक अदीप्त केंद्रीय फ्रिंज होगी। तो ये तो बिल्कुल गलत है, अदृश्य तो नहीं होगा और ना ही केंद्रीय फ्रिंज अदीप्त यानी डार्क होगी, ये भी गलत है। कुछ रंगीन फ्रिंजों से घिरी एक दीप्त केंद्रीय फ्रिंज होगी, सभी दीप्त फ्रिंजें समान चौड़ाई की होंगी, ये भी सब गलत लिखा हुआ है। आंसर इसका ये है, क्या होगा, केंद्रीय फ्रिंज होगी जो कैसी होगी, दीप्त, दीप्त केंद्रीय फ्रिंज, क्योंकि व्हाइट लाइट में होते हैं, आपको मालूम है कई सारी वेवलेंथ्स होती हैं और इनकी वेवलेंथ सबकी अलग अलग है, इन एक वर्णी प्रकाशों की सभी की।
सबकी वेवलेंथ अलग अलग है, पर जब ये केंद्र पर पहुंचती हैं तो इनके बीच पथांतर शून्य होगा, फिर वो कोई भी रंग क्यों ना हो, और इसलिए केंद्र पर तो बनेगी दीप्त केंद्रीय फ्रिंज, और वो केंद्रीय फ्रिंज के दोनों ओर थोड़े से कुछ रंग दिखाई देंगे। पहले रेड दिखता है और फिर वो ब्लूइश हो जाता है। इसको डिटेल में मैंने समझाया हुआ है एक वीडियो में, इंटरफेरेंस विद वाइट लाइट, वो आप देख सकते हैं। हाल फिलहाल आंसर है कुछ रंगीन फ्रिंजों से घिरी एक दीप्त केंद्रीय फ्रिंज होगी, मतलब ये दीप्त केंद्रीय फ्रिंज और उसके दोनों तरफ कुछ रंग दिखाई देंगे, उसमें रेड से शुरुआत होती है और फिर वो ब्लूइश हो जाता है बहुत थोड़ी सी जगह में। इसका आंसर है कुछ रंगीन फ्रिंजों से घिरी एक दीप्त केंद्रीय फ्रिंज। अगला क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित सत्यता सारणी, ट्रूथ टेबल दिया हुआ है एक लॉजिक परिपथ का, और इसका निर्गत है ये वाई, और हमको बताना है इस निर्गत वाई के लिए व्यंजक क्या है। तो ये भी ट्रिकी क्वेश्चन था, आपको सिर्फ यहाँ ध्यान देना है। जीरो यदि इनपुट में है तो आउटपुट में वन मिल रहा है, वन से जीरो, जीरो से वन, वन से जीरो। इसका मतलब हम y को लिख सकते हैं निगेशन बी, निगेशन या नॉट बी, नॉट बी, यही इसका आंसर है। ऑप्शन थ्री करेक्ट हो गया। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, एक ओम आंतरिक प्रतिरोध, ये दिखाया हुआ आंतरिक प्रतिरोध तथा 10 वोल्ट विद्युत वाहक बल की बैटरी को, बैटरी का टर्मिनल वोल्टेज क्या है जब इसे चित्रानुसार चार ओम के बाह्य प्रतिरोध से जोड़ा गया है। तो ये इस बैटरी की बात हो रही है जिसका विद्युत वाहक बल है 10 वोल्ट और आंतरिक प्रतिरोध है एक ओम, बाह्य प्रतिरोध चार ओम जोड़ा गया है। हमसे बोल रहे हैं इसकी टर्मिनल वोल्टता क्या है। तो आप इस करंट पे ध्यान दो। सबसे पहले आप देख रहे हो कि यह है वो करंट जो उस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल मतलब धन धनात्मक टर्मिनल से बाहर निकल रहा है। इसका मतलब ये सेल निरावेशित हो रहा है, ये सेल हो रहा है निरावेशित, डिस्चार्ज हो रहा है। और निरावेशित सेल के लिए आपने पढ़ा होगा टर्मिनल वोल्टता वो होती है उस सेल का ईएमएफ माइनस सर्किट में बहने वाला करंट इनटू आंतरिक प्रतिरोध ई माइनस आई आर. यही यदि आवेशित हो रहा होता, मान लो ये करंट अंदर दिखाया होता, तो फिर ई प्लस आई आर हो जाता है। अभी हाल फिलहाल ये फॉर्मूला लगाना था आपको। तो विद्युत वाहक बल कितना है, वो है दस वोल्ट। करंट पता है कि हमको, करंट निकल आएगा इसमें। आप देख रहे हैं ये चार ओम और एक ओम श्रेणी क्रम में है, यानी कुल प्रतिरोध फाइव ओम है और ई एम एफ दस वोल्ट है। करंट हो जाएगा टेन अपॉन फाइव, यानी कितना, टू एम्पियर। तो बस आपको यहाँ वैल्यू डाल देनी थी, करंट टू एम्पियर, आंतरिक प्रतिरोध एक, यानी ये आ गया आठ वोल्ट के बराबर। तो ये इसका आंसर है। आसान सा क्वेश्चन था, ऑप्शन थ्री करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं? पॉइंट जीरो फोर नाइन टेस्ला के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में एक चुंबकीय सुई पाँच सेकंड में बीस दोलन पूर्ण करती है। सुई का जड़त्व आघूर्ण नाइन पॉइंट एट गुणा दस की घात माइनस छः किलोग्राम प्रति किलोग्राम मीटर स्क्वायर है। यदि सुई का चुंबकीय आघूर्ण का परिमाण x into ten to the power minus five ampere metre square हो तो x का मान क्या है? तो जैसे ही इस क्वेश्चन को आपने पढ़ा, शायद आपको याद आ गया होगा कि क्वेश्चन है दोलन चुंबकत्व मापी से। दोलन चुंबकत्व मापी। अब क्योंकि ये सीबीएसई के सिलेबस में नहीं है तो बहुत से बच्चों ने इसको छोड़ दिया होगा। तो सिलेबस में हो या नहीं हो, आपको तो सब कुछ पढ़ना चाहिए। दोलन चुंबकत्व मापी का ये क्वेश्चन है। एक, एक समान चुंबकीय क्षेत्र है और उसमें एक चुंबकीय सुई दोलन कर रही है। इसके आवर्तकाल का सूत्र होता है two pi under root I upon M B, जिसमें आई है जड़त्व आघूर्ण, एम यह चुंबकीय आघूर्ण और बी वो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र <clears throat> जिसमें वो सुई दोलन कर रही है। अब हमको चाहिए क्या है, तो हमको बोला है कि चुंबकीय आघूर्ण का परिमाण, एम का परिमाण ये है x गुणा दस की घात माइनस पाँच एस आई यूनिट्स में, एम्पियर मीटर स्क्वायर ये एस आई यूनिट है। तो हमको बताना क्या है, x का मान कितना है। तो हम इसकी कर देते हैं स्क्वेयरिंग, वर्ग कर देते हैं दोनों पक्षों का। तो टी स्क्वायर बराबर हो जाएगा four pi square I upon M B, और इसमें से एम को बाहर कर लेते हैं। तो एम कितना होगा, एम बराबर होगा four pi square I upon T square. अब <clears throat> जो आप देख रहे हैं आंसर्स, आंसर की तरफ भी ध्यान देना चाहिए। पाई स्क्वायर के पदों में आ रहा है वो आंसर, तो पाई स्क्वायर में आप ट्वेंटी टू बाई सेवन मत डाल देना, उसको वैसे ही रहने देना। और जड़त्व आघूर्ण वो दिया हुआ है, जड़त्व आघूर्ण नाइन पॉइंट एट गुणा दस की घात माइनस छः, वो भी एस आई यूनिट्स में ही है। टी आपको पता है क्या, टी मालूम है क्या? तो टी नहीं पता, पर हमको ये बोला हुआ है, ये बोला हुआ है यहाँ कि पाँच सेकंड में बीस दोलन पूरे हो रहे हैं। तो बीस दोलन, बीस दोलन हो रहे हैं पाँच सेकंड में, पाँच सेकंड में। तो एक दोलन में लगने वाला समय, एक दोलन में लगने वाला समय जिसको क्या कहते हैं, जिसको कहते हैं आवर्त काल, वो कितना होगा, वो होगा फाइव बाय ट्वेंटी, मतलब ही one by four, one by four second. तो इंग्लिश में भी ये पेपर डिस्कस किया था, उसमें मैंने गलती से वहाँ फोर लिखा था, तो सामने बैठे बच्चों ने भी कुछ नहीं बोला और जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं उन्होंने भी कुछ नहीं बोला। तो ऐसा नहीं, आप भी पेपर पेन लेके साथ में सॉल्व करो।
इसका आपको फ़ायदा मिलना चाहिए, केवल कहानी मत सुनो, इसका आपको फ़ायदा मिलना चाहिए अगले साल जब आप NEET दे रहे हो तब किन किन बातों का ध्यान रखना है। अब m के लिए कैलकुलेशन करनी है तो फोर पाई स्क्वायर को पाई स्क्वायर ही रहने दें और आई मतलब जड़त्व आघूर्ण वो कितना डाल दें, 9.8 गुणा दस की घात माइनस छः, ये आ गया। और टी स्क्वायर, टी स्क्वायर मतलब वन बाय फोर का स्क्वायर, वन बाय फोर का स्क्वायर ये आएगा। और कुछ छूटता है क्या? <clears throat> और कुछ नहीं छूटता। ये सोलह ऊपर चला जाएगा, ये सोलह ऊपर चला जाएगा और ये चार का स्क्वायर सोलह ऊपर गया और फोर भी है यहाँ और नाइन पॉइंट एट भी है और ये हो गया दस की घात माइनस छः। और m हमको बोला है कितना है, m x गुणा दस की घात, अच्छा b भी आएगा यहाँ पर, यहाँ b भी आएगा ना, b भी आएगा, m को हटाया तो यहाँ b आएगा और b कितना है, b है point zero four nine, zero four nine ऐसा होगा ये b का मान। तो फिर क्या करें अब, इधर फोर्टी नाइन करके हज़ार ऊपर और दस नीचे, मतलब सौ बचेगा यहाँ। और इसको इक्वेट कर देते हैं किसके साथ, x गुणा दस की घात कितना बोला है माइनस पाँच। तो थोड़ा कैलकुलेशन है पर हो जाता है सॉल्व। अब ये डेसिमल नहीं है यहाँ, और ये दो बार कटेगा इसके साथ, तो चौंसठ और ये हो गया एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस। और अब दस की घातें हैं बाकी है, ten to the power minus four, इसको नीचे ले जाकर ऊपर कर देंगे तो ये बारह सौ अस्सी। और यहाँ फिर से मैंने छोड़ दिया है क्या, पाई स्क्वायर, ये भी आएगा ही आएगा। तो ये हुआ पाई स्क्वायर और ये निकल कर आया x का मान, x का मान होगा one two eight zero pi square. तो अब ये क्वेश्चन आपसे NEET में बन जाता, उसके लिए क्या क्या ज़रूरी था? ज़रूरी ये था कि आपको ये फॉर्मूला याद आ जाता, और ये फॉर्मूला तभी याद आएगा जब आपने फॉर्मूला लिस्ट बनाकर रखी हो और कुछ भी छोड़ा नहीं हो। ये सिलेबस में है, ये नहीं है, इसका डिस्कशन कर जितनी देर में होता है उतनी देर में तो फॉर्मूला याद हो जाता है। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला है two pi under root I by M B, किसके लिए, दोलन चुंबकत्व मापी के लिए। मतलब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में जब कोई चुंबक क्या कर रही होती है, सरल आवर्त गति कर रही होती है, तब उसके आवर्तकाल का ये सूत्र है। तो ये सूत्र पता होता आपको और आप में इतनी हिम्मत होती कि आप आखिरी तक उसको सॉल्व करते तो तो फिर इसका आंसर आता, और नहीं तो फिर आंसर तक आप नहीं पहुंच सकते थे। तो ऑप्शन फोर करेक्ट है, इन बातों का ध्यान रखना है। आगे क्या बोल रहे हैं, एल लंबाई, एल लंबाई तथा सौ ओम प्रतिरोध के एक तार को दस बराबर भागों में विभाजित किया गया।
तो आपको पता है कि किसी तार का प्रतिरोध लंबाई से होता है समानुपाती, और 10 बराबर भागों में उसको बांटा है, मतलब एक भाग की लंबाई कितनी हो जाएगी एल बाय टेन, तो प्रतिरोध भी आर बाय टेन हो जाएगा। मतलब प्रत्येक भाग का, प्रत्येक भाग का प्रतिरोध वो कितना होगा, प्रत्येक भाग का प्रतिरोध होगा हंड्रेड बाई टेन, मतलब 10 ओम। तो एल लंबाई तथा 100 ओम प्रतिरोध के एक तार को 10 बराबर भागों में विभाजित किया गया है। प्रथम 5 भागों को श्रेणी क्रम में और बाकी 5 भागों को समांतर क्रम में जोड़ा गया है। तो इसमें से 5 भाग ले लिए और 5 भागों को श्रेणी क्रम में जब आप जोड़ेंगे, 10-10 ओम के 5 श्रेणी में जुड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा 50 ओम के बराबर। आपको मालूम है सीरीज में होता है R one plus R two plus R three का फॉर्मूला, आपको पता होगा। और इन्हीं 5 और दूसरे 5 को, 5 को तो श्रेणी क्रम में जोड़ा है और 5 प्रतिरोधों को, 10 ओम के 5 प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ दिया। और समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो आपको याद होगा कि आर इक्विवेलेंट, ऐसा आपने पढ़ा होगा कि आर मान वाले एन प्रतिरोधों को पैरेलल में जोड़ दें तो इक्विवेलेंट हो जाता है आर बाय एन। नहीं पता तो अब पता हो गया, क्योंकि उसमें वन अपॉन आर इक्विवेलेंट ये वाला फॉर्मूला लगता है। वन अपॉन आर इक्विवेलेंट बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three etcetera, ऐसा फॉर्मूला लगता है। और यदि प्रत्येक आर मान का होगा तो क्या होगा, एन बाय आर आएगा यहाँ, और फिर उसको रेसिप्रोकेट कर देंगे, आर बाय एन आ जाएगा। तो यदि याद होगा तो सीधे ये कितना मिलेगा हमको, 2 ओम। मतलब 5 को जब श्रेणी क्रम में जोड़ा तो मिला 50 ओम, और 10 ओम के 5 को जब समांतर में जोड़ा तो कितना मिला, 2 ओम। फिर क्या बोल रहे हैं, दोनों संयोगों को, मतलब श्रेणी और समांतर इन संयोगों को अब श्रेणी क्रम में जोड़ दिया, मतलब 50 ओम और 2 ओम को अब श्रेणी क्रम में जोड़ दिया, तो अंतिम संयोजन का प्रतिरोध क्या है, तो वो हो जाएगा 52, क्योंकि अब ये दोनों श्रेणी क्रम यानी सीरीज में आ गए, तो आंसर हो जाएगा 52 ओम। तो यदि आप में पेशेंस है तो फिर इस तरह का सवाल बन पाएगा आपसे। थोड़ा सब्र रखना पड़ेगा। क्या पढ़ेंगे आप, एल लंबाई का और 100 ओम प्रतिरोध का तार है, 10 बराबर भाग कर दिए, प्रत्येक भाग का प्रतिरोध 10 ओम होगा। इन 10 भागों में से ये जो 10 भाग थे इनमें से 5 को श्रेणी क्रम में जोड़ा तो 50 ओम आ जाएगा, और 5 को समांतर क्रम में जोड़ा तो 2 ओम आ जाएगा, और फिर 50 और 2 ये मिलकर हो जाएगा 52। तो आप मेंटली भी इसको सॉल्व कर सकते थे, बशर्ते आपकी प्रैक्टिस हो और आप में धैर्य हो। धैर्य होगा तो आराम से हो जाएगा, जल्दबाजी में गलतियां होती हैं।
अब ये न्यूटन के गति के नियम, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन का क्वेश्चन दिख रहा है। प्रदर्शित चित्र में एक गुटका ए कितने का है? ये दो किलोग्राम का, इस पर 10 न्यूटन का बल लगाया। गुटका ए और बी के द्रव्यमान दो किलोग्राम तीन किलोग्राम है। गुटके एक घर्षण रहित तल के ऊपर खिसकते हैं, मतलब ये घर्षण रहित तल है, इसके ऊपर खिसकते हैं। गुटका ए द्वारा गुटका बी पर लगाया गया बल कितना है, मतलब ए ने बी पर कितना बल लगाया। इसका मतलब आपको चाहिए संपर्क बल। एक्चुअली यहाँ जो कार्य करते हैं बल, ए ने बी पर लगाया यदि स्मॉल एफ, तो बी भी ए पर लगाएगा स्मॉल एफ। ये संपर्क बल कहलाते हैं। और संपर्क बल निकालने के लिए एक शॉर्ट फॉर्मूला होता है। संपर्क बल जब भी आपको निकालना है, कॉन्टैक्ट फोर्स, तो आपको क्या करना चाहिए? संपर्क बल निकालना है तो आपको उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ ये एक ही शब्द है पूरा, जगह चाहिए मुझे इसलिए यहाँ लिख दिया है उभयनिष्ठ त्वरण। ठीक है, उभयनिष्ठ त्वरण मतलब कॉमन एक्सेलरेशन। कैसे आएगा? तो इस बल के लगाने पर ये दोनों गुट के साथ में चलेंगे। मान लो वो त्वरण है ए, तो ए कितना होगा, नेट बल कितना लगाया दस न्यूटन का, और ये दोनों साथ में चल रहे हैं तो टोटल मास जो मूव कर रहा है, कुल द्रव्यमान जो मूव कर रहा है वो है फाइव, यानी ये दोनों उभयनिष्ठ त्वरण दो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से मूव करेंगे। तो ये कहलाता है उभयनिष्ठ त्वरण। और उभयनिष्ठ त्वरण में आपको रिमेनिंग मास, इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में जिस पर सीधे बल लगाया वो नहीं, बल्कि दूसरा जो बचता है, इधर से बल लगा रहे होते तो ये रिमेनिंग मास होता जो बच गया, और इधर से बल लगा रहे हैं तो ये रिमेनिंग मास हो गया। मतलब यहाँ आपको बचा हुआ द्रव्यमान जो होगा, जब टू ब्लॉक प्रॉब्लम होगी तो बचा हुआ द्रव्यमान ले लेना इधर। ये आपको बात समझ में आई होगी, बात समझ में आई यदि तो with in no time answer आप कर सकते हैं, बहुत ही मतलब दस सेकंड में आंसर आ जाएगा। उभयनिष्ठ त्वरण निकाला आपने दस बटे पाँच यानी दो, और बचा हुआ द्रव्यमान मतलब सीधे जिस पर बल नहीं लगा है दूसरा वाला मतलब तीन, यानी आ जाएगा छह न्यूटन, सिक्स न्यूटन इसका आंसर है। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक टाइप का, आपने किया ही होगा, नहीं किया तो आज आपको समझ में आ गया टू ब्लॉक प्रॉब्लम। इसी तरह थ्री ब्लॉक प्रॉब्लम भी सॉल्व होती है। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, टेन सेंटीमीटर त्रिज्या की कसकर लिपटी सौ फेरों वाली एक कुंडली में प्रवाहित धारा सात एम्पियर है। कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण कितना है? दिया गया है निर्वात की चुंबकशीलता फोर पाई गुणा दस की घात माइनस सात, ऐसा है मात्रक। तो फॉर्मूला आपको पता होगा, मैं बच्चों को कहता हूं कि ऐसे लिखो इसे, mu naught upon four pi Two pi N I upon R. इस तरह लिखने का कुछ फायदा होता है। और ये आंसर आता किसमें है? आंसर आता है टेस्ला में। ऐसा है मात्रक है वो चुंबकीय क्षेत्र का। और न्यूमेरिकल्स करते समय mu naught upon four pi को इसको ten to the power minus seven ले लिया जाता है। ये हो जाएगा फिर टू पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर या ट्वेंटी टू बाय सेवन डाल देते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ हमको धारा सात एम्पियर की दी हुई है। यहाँ अभी चाहिए मुझे नंबर ऑफ टर्न्स, फेरों की संख्या, तो वो कितनी है सौ, और धारा कितनी है सात, और त्रिज्या चाहिए। अब त्रिज्या कितनी है? त्रिज्या दी हुई है दस सेंटीमीटर, तो दस गुणा दस की घात माइनस दो, तो ये आंसर आएगा फिर आपका टेस्ला में। सात कट गया, अब बाकी सब दस की घातें हैं, आराम से सॉल्व हो जाएगा। बाईस दूनी कितना हुआ ये चवालीस, ये चवालीस हुआ, और ये माइनस दो है, ऊपर गया तो कितना बनेगा ये, ये माइनस एक हो जाएगा दोनों मिलकर। इसको ऊपर ले जाएं तो दस की घात माइनस तीन हो जाएगा, माइनस तीन और दस की घात माइनस सात है, ये हो जाएगा दस की घात माइनस तीन नहीं दस की घात तीन, और ये माइनस सात मतलब दस की घात माइनस चार, ऐसा आंसर आएगा। अब जल्दबाजी में चवालीस देख के इसको टिक मत कर देना, ये आंसर नहीं है क्योंकि इसके साथ तो ये गुणांक भी आया हुआ है दस की घात माइनस चार, तो ये आंसर तो नहीं है और ये आंसर भी नहीं है। तो फिर से वही बात, धैर्य रखना पड़ेगा आपको, थोड़ा इधर ध्यान दें। ये स्मॉल एम का मतलब क्या है? मिली, मिली, और मिली मतलब क्या होता है? Ten to the power minus three. तो इसमें से यदि एक दस नीचे ले जाएं तो बचेगा क्या? बचेगा वो माइनस तीन, और वो जो नीचे ले गए दस उससे इसको डिवाइड कर दें तो क्या बन जाएगा ये फोर पॉइंट फोर। तो ये अभी भी टेस्ला में है, पर इसको हम अब लिख सकते हैं four point four milli tesla, milli tesla. ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा, आंसर थ्री करेक्ट हो गया। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, आदर्श ट्रांसफार्मर में फेरों की संख्याओं का अनुपात N P upon N S बराबर वन बाई टू है, अनुपात V S upon V P किसके बराबर है? V S upon V P किसके बराबर है? तो आपने पढ़ा होगा, इसको कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रेशो, परिणमन अनुपात, ट्रांसफॉर ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन रेशो। हिंदी में, हिंदी में आप देखना इसको लिखा होता है परिणमन अनुपात, परिणमन अनुपात मतलब सेकेंडरी का वोल्टेज अपॉन प्राइमरी का वोल्टेज।
द्वितीयक कुंडली जो है उसका वोल्टेज और प्राथमिक कुंडली का वोल्टेज, इसका अनुपात ये कहलाता है परिणमन अनुपात। और ये होता है एनएस, मतलब सेकेंडरी कॉइल में कितने टर्न्स हैं अपॉन प्राइमरी में कितने हैं। तो हमको इसकी वैल्यू निकालनी है, V S upon V P. हमको दिया क्या है, N P upon N S, तो N P upon N S कितना होगा, इसको ऐसे लिख के सोच सकते हैं, मतलब सोचना है लिखना नहीं है। N P upon N S, और N P upon N S कितना दिया हुआ है हमको, वो दिया है वन अपॉन टू, तो ये रेसिप्रोकेट होकर हो जाएगा टू इज टू वन। तो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, आंसर इसका टू सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, निम्न में से कौन सा graph one upon lambda square तथा इसकी गतिज ऊर्जा ई के परिवर्तन को दर्शाता है, जहां लैम्डा एक मुक्त कण की डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य है। तो क्या याद आना चाहिए आपको, डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य। आसान सा क्वेश्चन है, बस डर जाएंगे आप ग्राफ को देखकर, तो डरना मत। डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य वो होती है एच अपॉन पी, जिसमें एच क्या है, प्लांक नियतांक, और पी है संवेग, रेखीय संवेग। और रेखीय संवेग और गतिज ऊर्जा में क्या संबंध है आपस में, ये आपने इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है। ये होता है टू उस कण का द्रव्यमान इनटू काइनेटिक एनर्जी, मतलब ई, टू एम के या टू एम ई, यहाँ ई लिखा हुआ है उसे। तो अब हमको संबंध किसके बीच में मालूम करना है ताकि हम ग्राफ बना सकें, वन बाय लैम्डा स्क्वायर और ई में कैसा संबंध है ये हमको पता करना है, तो ग्राफ पता हो जाएगा। तो लैम्डा स्क्वायर क्योंकि चाहिए तो इसका वर्ग कर देते हैं दोनों पक्षों का, तो ये हो गया लैम्डा स्क्वायर बराबर H square upon two M E. और अब इस ई को ले जाता हूं मैं यहाँ एल एच एस में, और यहाँ लाता हूं मैं लैम्डा स्क्वायर को, वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर, और बचता क्या है H square upon two M. और ये जो राशि है ये तो नियतांक है, एच तो नियतांक होता ही है, और उस कण का द्रव्यमान भी नियत होगा जिस कण की बात चल रही है। तो ये यदि दोनों ये कांस्टेंट है, इसका मतलब ई और वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर ये कैसे हो गए, समानुपाती। पूरा इसको ले लें तो ई और लैम्डा स्क्वायर तो व्युत्क्रमानुपाती है, पर ई और वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर कैसे हो गए, समानुपाती। और यदि ये समानुपाती हैं तो जो ग्राफ मिलेगा उसको कैसा होना चाहिए, सरल रेखा, स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, क्योंकि ये राशियां ई और वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर पूरा ये कैसे हैं, ये है प्रोपोर्शनल, इसका मतलब सरल रेखा मिलनी चाहिए। ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन ये आपने किया भी होगा।
नेक्स्ट, नीचे दो कथन दिए गए हैं। कथन एक, परमाणु वैद्युत उदासीन होते हैं क्योंकि इनमें समान संख्या में धनात्मक तथा ऋणात्मक आवेश होते हैं। ये तो आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक स्थिर विद्युत में घुसते ही इसे पढ़ा होगा। किसी एटम की बात करें तो जितने इलेक्ट्रॉन उतने ही प्रोटॉन होते हैं, तो उनकी संख्या बराबर होती है, तो धनावेश ऋणावेश भी बराबर होता है और इसलिए वो उदासीन होता है कोई भी परमाणु, यानी ये बात तो बिल्कुल ठीक लिखी हुई है। कथन दो में कह रहे हैं प्रत्येक तत्व के परमाणु स्थायी होते हैं। क्या प्रत्येक परमाणु के, प्रत्येक तत्व के परमाणु स्थायी होते हैं? नहीं। लेड के बाद आपको मालूम है वो रेडियो एक्टिव होते हैं, स्थायी नहीं होते बल्कि वो अनस्टेबल यानी अस्थायी होते हैं और तथा अपना अभिलाक्षणिक स्पेक्ट्रम उत्सर्जित करते हैं। तो हर परमाणु के साथ ये सही नहीं है, कुछ परमाणु स्थायी होते हैं, अस्थायी होते हैं, और अस्थायी जो होते हैं वो जरूर अपने में से कुछ उत्सर्जित करते हैं ऊर्जा, उससे स्पेक्ट्रम प्राप्त किया जा सकता है। पर ये आधी बात तो गलत लिखी हुई है, यहाँ से यहाँ तक ये बात तो बिल्कुल गलत है, यानी कथन टू इज गलत। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? कथन एक सही है परंतु कथन दो गलत है, ये मेरे पास में लिखा हुआ है, तो ऑप्शन तीन करेक्ट हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस में भी थोड़ा समय देना चाहिए, जल्दीबाजी में आप मान लो ये बात समझ में आ भी गई तो इधर मार्क करने में ऑप्शन कौन सा सही है उसको मार्क करने में भी जल्दी नहीं मचानी चाहिए, थोड़ा आराम से सोचना चाहिए। तो मैं बार बार कह रहा हूँ आपसे, बच्चों में सिर्फ धैर्य की कमी है, योग्यता की कमी बिल्कुल नहीं है, धीरज की कमी है उनमें, पेशेंस की कमी है, बहुत जल्दबाजी रहती है उनको सॉल्व करने में भी और सीखने में भी, और इसीलिए उनको वही वीडियोस पसंद आते हैं जिसमें उधम मस्ती हो रही हो, चिल्ला चोट हो रही हो, इस तरह के वीडियोस देखकर अपना समय खराब करना उनको अच्छा लगता है। तो ऐसा सब नहीं होना चाहिए। Physics तो सब्जेक्ट ऐसा है कि इसको आराम से ही पढ़ना चाहिए। तो एक गोलक की डोरी से क्षैतिज तल में इस प्रकार घुमाया जाता है, एक गोलक को डोरी से क्षैतिज तल में इस प्रकार घुमाया जाता है कि इसकी प्रारंभिक चाल ओमेगा आरपीएम है। तो आरपीएम तो आप जानते होंगे, आरपीएम का मतलब होता है रिवॉल्यूशंस पर मिनट, मतलब एक मिनट में रिवॉल्यूशंस जितने उसने चक्कर पूरे किए उसको कहते हैं रिवॉल्यूशंस पर मिनट। तो ओमेगा आरपीएम से पहले वो घूम रहा था, कब? जब उसको क्षैतिज तल में घुमाया जा रहा था। यहाँ बना सकते हैं उसका हम डायग्राम, दो तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं।
इंग्लिश मीडियम वाले वीडियो में कुछ अलग से अलग तरह से सॉल्व किया था, ऐसे भी इसको किया जा सकता है। मान लो यह है एम द्रव्यमान का कण और इसको ओमेगा से इस तरह घुमा रहे हैं, तो जब ओमेगा से इसको घुमाएंगे तो हमको मालूम है केंद्र की ओर एक बल कार्य करेगा। उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं अभिकेंद्र बल। केंद्र की ओर एक बल कार्य करता है, अभिकेंद्र बल कहलाता है। M V square by R formula तो याद ही होता है आपको, पर एक और फॉर्मूला है एम आर ओमेगा स्क्वायर। और ये बल ही इस डोरी में, क्योंकि ये डोरी है पूरी, इस डोरी से इसको बांधा है, क्षैतिज तल में घुमा रहे हैं, तो इस डोरी के अनुदिश भीतर की ओर ये बल कार्य करेगा और यही रोल प्ले करता है टेंशन का। आपको मालूम होगा अभिकेंद्र या अपकेंद्र बल ये प्रकृति के बल नहीं है, कोई ना कोई उसका रोल प्ले करता है। तो यहाँ पर तनाव ने जो अभिकेंद्र बल चाहिए उसका रोल प्ले किया। तो ऐसी इक्वेशन आपको याद आ जानी चाहिए थी। अब आगे क्या कह रहे हैं, डोरी में तनाव टी है, यदि त्रिज्या को समान रखकर, इसको समान रखकर इसको ओमेगा को टू ओमेगा कर दिया, तो ये भी कांस्टेंट ये भी कांस्टेंट, ये दोनों नियतांक हैं। यदि ओमेगा स्क्वायर और टी कैसे हो गए, ये हो गए समानुपाती। और यदि ओमेगा दुगना कर दें तो तनाव चार गुना हो जाएगा। तो बस ये फॉर्मूला आपको याद आ जाना चाहिए था, आवश्यक अभिकेंद्र बल बराबर तनाव, और एम और आर दोनों ये नियतांक, और इसलिए T proportional to omega square, omega को दुगना किया तो तनाव चार गुना हो जाएगा। आंसर टू करेक्ट है। तो आसान क्वेश्चन था। अगला, निम्नलिखित कथनों ए और बी को लेकर सही उत्तर चुनिए। सोलर सेल के लिए आईवी अभिलाक्षणिक मतलब करंट और वोल्टेज अभिलाक्षणिक दिए गए ग्राफ के चौथे चतुर्थांश में होते हैं। मालूम होगा आपको, एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से इसको समझाया हुआ है। इस तरह का होता है आईवी अभिलाक्षणिक वक्र जो चौथे चतुर्थांश में होता है, यानी ये बात बिल्कुल सही लिखी हुई है। उत्क्रम अभिनत पीएन जंक्शन डायोड में धारा बहुसंख्यक आवेश वाहकों के कारण माइक्रो एम्पियर में मापी जाती है। ये गलत लिखा है, बहुसंख्यक नहीं, यहाँ आना चाहिए था अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक। तो ये ऑप्शन, ये स्टेटमेंट गलत है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए सही है एवं बी गलत है। ए सही है एवं बी गलत है, ऑप्शन वन करेक्ट हो गया। तो ये एनसीईआरटी भी आपको पढ़नी चाहिए, <clears throat> एनसीईआरटी के एक्सरसाइजेस भी सॉल्व करने चाहिए। आपका पेपर एनसीईआरटी पर बेस्ड ही होता है। आपने ये बायो में भी देखा होगा, केमिस्ट्री में भी देखा होगा।
अब अगला क्वेश्चन, एक ऊष्मागतिक निकाय के चक्रीय प्रक्रम A B C D A से ले जाया जाता है। एक ऊष्मागतिक निकाय को, को होना चाहिए था यहाँ, चक्रीय प्रक्रम A B C D A से ले जाया जाता है, बी सी पथ के अनुदिश गैस द्वारा कृत कार्य है। तो इस तरह से उस निकाय को ले जाया जा रहा है ए बी सी डी ए। हमसे पूछा क्या है, बस यहाँ गलती हो सकती थी। ये क्वेश्चन भी ऐसा है जो असावधानी से इसको पढ़ेंगे उनसे वो गलत हो जाएगा। हमसे पूछा है कार्य पर कहाँ, बीसी पथ के अनुदिश गैस द्वारा कृत कार्य। तो गड़बड़ ये होगी कि जैसे आपने इसको देखा, ये क्वेश्चन आपने ज़रूर किया होगा पहले प्रैक्टिस में, तो जैसे आपने इसे देखा आप इसका एरिया निकाल डालेंगे, और एंटी क्लॉक है तो माइनस साइन के साथ, यानी इन दोनों में से कोई टिक करेंगे, इसका एरिया निकाल कर सॉल्व करोगे तो माइनस साठ आने वाला है। पर ये आंसर गलत है क्योंकि हमसे वर्क डन पूछा है बीसी के दौरान, यहाँ बीसी के दौरान, और बीसी के दौरान आप देख रहे हैं ये आयतन नियत है, आयतन कांस्टेंट है ना, आयतन में परिवर्तन शून्य है, और आयतन में यदि परिवर्तन शून्य है तो वर्क डन भी क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि वर्क डन इस चैप्टर में थर्मोडायनामिक्स में आपने वर्क डन के बारे में पढ़ा है, वो है पीडीवी, पीडीवी गैस द्वारा किया गया कार्य, पीडीवी, और डीवी मतलब वही आयतन में परिवर्तन, यहाँ आयतन में परिवर्तन हो ही नहीं रहा है, आयतन में परिवर्तन नहीं हो रहा है, यानी डेल्टा वी या डीवी ये जीरो होगा तो कार्य शून्य होगा। ये भी लापरवाही से गलत हो सकता है और चार नंबर बड़े कीमती होते हैं आप लोगों के लिए। जब सीटें इतनी कम हो और बच्चे इतने ज़्यादा हों तो आपको बहुत सावधानी से पेपर देना है, धैर्य के साथ में। एक पतला गोलीय कोश किसी स्रोत द्वारा आवेशित किया गया है। प्रदर्शित चित्र के अनुसार दो बिंदुओं सी तथा पी के बीच विभवांतर वोल्ट में है। यह सी जो केंद्र है और ये पृष्ठ पर है, ऐसे दो बिंदुओं के बीच विभवांतर चाहिए। तो आपको मालूम होगा कि एक गोलीय कोश हो, मतलब जिसकी सरफेस पर, पृष्ठ पर आवेश उपस्थित हो, तो जितना विभव पी पर होता है उतना ही विभव होगा इस गोले के अंदर के प्रत्येक बिंदु पर, तो सी पर भी उतना ही होगा। और इसलिए विभवांतर कितना होगा, विभवांतर हो जाएगा शून्य। मतलब इसको भी सॉल्व नहीं करना था, बस ध्यान से इसको पढ़ना था, तो इसका भी आंसर शून्य है। तो आप देख रहे हैं अभी तक दो क्वेश्चन ऐसे हो गए जिसका आंसर शून्य है, शून्य भी आंसर हो सकता है। तो अगला क्वेश्चन करते हैं। क्या बोल रहे हैं, एक पतली छड़, पतली छड़ इंपॉर्टेंट है, का इसके मध्य बिंदु से गुजरने वाले छड़ के लंबवत अक्ष के परितः जड़त्वाघूर्ण 2400 ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर है। 400 ग्राम की छड़ की लंबाई लगभग है, वो हमको निकालनी है। तो अब यदि फॉर्मूले आपको याद हैं तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है। आपको पता होगा कि ऐसी छड़ इस तरह की है, वो पतली छड़ और केंद्र से गुजरने वाली छड़ के लंबवत अक्ष के परितः इसको घुमा रहे हैं, ये हो गई उसकी अक्ष, और तब इसका जड़त्व आघूर्ण होता है M L square by twelve. ये फॉर्मूला यदि याद आ गया तो क्वेश्चन बहुत आसान है, और यही हमको दिया है जड़त्व आघूर्ण। और दूसरी बात ये कि आंसर सेंटीमीटर में यानी सगस पद्धति में आ रहा है, और ये जो डेटा दिया हुआ है वो भी सीजीएस पद्धति में है, यानी कुछ भी बदलने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आपको सीजीएस में ही काम करना है। तो M L square by twelve is equal to कितना है वो 2400, इसलिए यूनिट नहीं लिखा है मैंने। और द्रव्यमान दे रखा है 400 ग्राम, हमको चाहिए क्या है, हमको चाहिए लंबाई। तो इसमें से एल स्क्वायर को हटाया तो एल स्क्वायर बराबर क्या होगा, 2400 गुणा 12 अपॉन द्रव्यमान, और द्रव्यमान कितना दिया हुआ है 400, तो ये 400 से 6 बार कटेगा, मतलब ये आ गया बहत्तर, बहत्तर आ गया ये। तो एल स्क्वायर बराबर बहत्तर, और बहत्तर को लिख सकते हैं छत्तीस गुणा दो, यानी सिक्स रूट टू आ जाएगा आंसर। पहले तो छत्तीस गुणा दो लिखा और फिर वर्गमूल लिया, तो आ गया सिक्स रूट टू, और आंसर आएगा किसमें, आंसर आएगा सेंटीमीटर में। अब सिक्स रूट टू कहाँ दिख रहा है आपको, तो ये होना चाहिए आंसर, वो भी लगभग पूछा हुआ है हमसे, आप सॉल्व करोगे भी तो यही आने वाला है। One point four one root two का मान गुणा छः किया तो चौबीस, और ये आ गया एट पॉइंट फोर सिक्स, जो लगभग एट पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के बराबर है। आंसर वन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, एक वृत्ताकार पथ पर एक समान चाल से गतिमान एक कण जारी रखता है। मतलब ये बात हो रही है एक समान वृत्तीय गति की, एक समान वृत्तीय गति की बात हो रही है, यूसीएम यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। तो आपको मालूम है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में कण की चाल नियत होती है, मतलब वेग का परिमाण नियत होता है, ना कि वेग। तो ऑप्शन देखते हैं, ये होगा नियत, नियत होगा ये, नियत मतलब नियतांक। तो चाल नियत होती है, वेग लगातार बदलता है। वेग होता है स्पर्श रेखा की दिशा में और वो दिशा में लगातार बदलता रहता है। तो क्या वो नियत वेग से घूम रहा होता है? नहीं, वेग दिशा के कारण निरंतर परिवर्तित होता है। नियत त्वरण बिल्कुल नहीं। त्वरण कहाँ काम करता है? त्वरण काम करता है सेंटर की तरफ, अभी जिसकी बात की थी हमने। अभी केंद्र बल, उसका परिमाण होता है M V square upon R या फिर एम आर ओमेगा स्क्वायर, पर उसकी दिशा सदैव केंद्र की ओर होती है। तो जब वो कण घूमेगा किसी वृत्तीय पथ पर तो यहाँ होने पर इधर काम करेगा, तो इधर होने पर इधर काम करेगा, मतलब सेंटर की तरफ, इधर होने पर इधर, मतलब त्वरण भी दिशा के कारण निरंतर बदलता है। तो त्वरण को नियत नहीं कह सकते क्योंकि त्वरण है सदिश भौतिक राशि, वेग भी सदिश है, मतलब परिमाण दिशा दोनों नियत होना चाहिए, तब फिर इसको नियत बोल सकते थे। फिर नियत वेग परंतु परिवर्ती त्वरण नहीं, परिवर्ती वेग परिवर्ती त्वरण, ये भी गलत है, ये सही है, परिवर्ती वेग दिशा के कारण, परिवर्ती त्वरण भी दिशा के कारण, तो ऑप्शन फोर करेक्ट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि मुक्त आकाश में प्रकाश का वेग सी है, फोटॉन के लिए निम्नलिखित में से सही कथन कौन सा है? फोटॉन की ऊर्जा E बराबर एच न्यू, ये बिल्कुल ठीक बात लिखी है। E is equal to energy photon की, फोटॉन की ऊर्जा प्लैंक नियतांक गुणा आवृत्ति, और फोटॉन सी वेग से चलता है और वो होता है न्यू लैम्डा। नेक्स्ट क्या बोला है, फोटॉन का वेग सी है, ये भी ठीक है। फोटॉन का संवेग एच न्यू बाई सी है, तो संवेग अभी हमने देखा था एच बाई लैम्डा, फोटॉन का संवेग, और लैम्डा की जगह सी बाई न्यू डाल सकते हैं, लैम्डा की जगह सी बाई न्यू यानी एच न्यू अपॉन सी भी उसे लिखा जा सकता है, तो सी भी सही है। फोटॉन इलेक्ट्रॉन संघट्ट में यानी कोलिजन जब होता है फोटॉन इलेक्ट्रॉन का, तो कुल ऊर्जा कुल संवेग संरक्षित होते हैं, यस, क्योंकि ये परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होती है, पूर्ण प्रत्यास्थ संघट्ट होता है, perfectly elastic collision, perfectly elastic मतलब ही पूर्ण प्रत्यास्थ, ये उदाहरण है पूर्ण प्रत्यास्थ संघट्ट का, और इसलिए कुल ऊर्जा और कुल संवेग संरक्षित रहेगा। फोटॉन पर धनात्मक आवेश होता है, ये तो बहुत गलत बात लिखी है, फोटॉन पर कोई आवेश नहीं होता, वो अनावेशित कण है। तो अब इनमें से कौन सा सही हो जाएगा? ए बी सी डी चार सही है, ए केवल ए बी सी व डी, ऑप्शन टू करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, किसी क्षण टी पर पांच न्यूटन बल के अंतर्गत किसी कण का विस्थापन टू टी माइनस वन है। मान लो एक्स दिशा में गति हो रही है और यह है two T minus one S I मात्रक में, एस आई मात्रकों में ये दिया हुआ है हमको किस तरह पोजीशन यानी उसकी स्थिति परिवर्तित हो रही है समय के साथ, तो x बराबर टू टी माइनस वन। क्षणिक शक्ति का मान क्या होगा? क्षणिक मतलब तात्क्षणिक, इंस्टेंटेनियस, तात्क्षणिक शक्ति तात्क्षणिक शक्ति की बात हो रही है, वो निकालना है, वो भी एसआई मात्रकों में। तो क्या करेंगे, हमको मालूम है पावर का formula, instantaneous power F dot V, इसमें वी है वेग, इसको ओपन करें तो एफ वी कॉस थीटा, और बल और वेग एक ही दिशा में हो यदि, तो कॉस थीटा में थीटा वन, थीटा जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो वन होकर फॉर्मूला तो ये लगाना है हमको, एफ इंटू वी। अब बल कितना दिया हुआ है, बल दिया है पाँच न्यूटन का, और वेग कितना है, तो वेग निकालना पड़ेगा, तो इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, d x upon d t, तो v बराबर होता है d x upon d t, तो इसका डी डी टी करना है, तो d d t two t, इसमें टू बाहर आ जाएगा और t t d t one हो जाएगा, माइनस ये तो कांस्टेंट है जीरो, यानी टू एस आई यूनिट्स में, यानी यहाँ टू रख देंगे, यानी गुणा आ गया दस, वो भी कैसा एस आई यूनिट्स में, एस आई यूनिट्स में मतलब ही ये है मीटर में, एस आई यूनिट का मतलब ये है क्या, पोजीशन, पोजीशन मीटर में, वेग मीटर प्रति सेकंड में, मान लो पूछ लिया होता तो ये न्यूटन में और वेग है मीटर प्रति सेकंड में, तो हमको तो पावर निकालनी, आंसर वॉट में आता है यदि यूनिट्स के साथ बोला होता तो, अदरवाइज ऐसा यूनिट्स। ये इसका आंसर है। क्या हुआ पर आंसर क्या हुआ इसका, आंसर हुआ दस, यानी ऑप्शन वन करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन, एक प्रकाश किरण समकोणीय प्रिज्म के बिंदु P पर 30 डिग्री के आपतन कोण से प्रवेश करती है, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। यह प्रिज्म के आधार BC के समांतर चलकर AC सतह के अनुदिश पारगमित होती है। प्रिज्म का अपवर्तनांक है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको समझा भी देता हूँ स्नेल का नियम कैसे लगाते हैं हम न्यूमेरिकल्स में। वैसे तो आपको मालूम है, आप बोल देंगे म्यू बराबर sine I upon sine R, पर इससे काम नहीं चलता है। आपको उसको इस तरह याद रखना है, म्यू साइन थीटा कांस्टेंट। मैं अभी आपको समझाता हूँ, म्यू साइन थीटा कांस्टेंट। अब इस प्रिज्म की बात करें यदि, ये डायग्राम आपको यदि दिख रहा है साफ साफ, तो हम बात करेंगे पहले ए बी पर अपवर्तन। ये जो पृष्ठ ए बी है, पृष्ठ ए बी पर अपवर्तन के लिए, पर अपवर्तन के लिए हम अपवर्तन के लिए स्नेल का नियम लगाएंगे। तो कैसे लगाते हैं, तो देखो यहाँ पर ये आपतन कोण कितना है तीस, और ये किरण फिर विक्षेपित हो गई, डिविएट हो गई इधर, और ये जो कोण बना इसको कहते हैं अपवर्तन का कोण आर वन. तो यदि यहाँ लगा रहे हो आप स्नेल का नियम, तो आप लिखोगे इस तरह से म्यू साइन थीटा कांस्टेंट। तो बाहर खड़े हैं तो माध्यम कौन सा, वायु, वायु है तो लिख लेंगे वन, उसका अपवर्तनांक, और उस माध्यम में बनने वाले एंगल का साइन, मतलब हो जाएगा साइन थर्टी।
तो वन साइन थर्टी। और फिर मान लेते हैं प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक है म्यू, जो हमको ज्ञात करना है वो है म्यू। तो अब जिस माध्यम में किरण गई उसका अपवर्तनांक म्यू और उसमें बनने वाले एंगल का साइन, मतलब साइन आर वन। इस तरह इक्वेशन लिखेंगे। फिर से बोलता हूं मैं, बाहर माध्यम कौन सा है, वायु, कोण कितना है तीस, तो क्या लिखेंगे वन साइन थर्टी। फिर अंदर गई जब ये किरण, तब माध्यम का अपवर्तनांक है म्यू, एंगल है आर वन, तो लिखेंगे म्यू साइन आर वन, इनको इक्वेट कर देंगे। ऐसा करने पर यहां से साइन आर वन आ जाएगा, sine R one, sine thirty कितना होता है एक बटा दो, म्यू को भी ले जाएं तो ये हो गया वन अपॉन टू म्यू। एक रिजल्ट हमको मिल गया जिसकी जरूरत है हमें, साइन आर वन। अब बात करते हैं इस सरफेस की, सरफेस ए सी की, पृष्ठ ए सी के लिए, पृष्ठ ए सी पर अपवर्तन के लिए, अपवर्तन के लिए फिर से लगा रहे हैं हम स्नेल का नियम, अपवर्तन के लिए पृष्ठ ए सी पर अपवर्तन के लिए, तो ये आपतन कोण हो जाएगा और इसको मान लेते हैं आर टू। और आपको बोला है कि ये किरण कैसी जा रही है आधार के समांतर, मतलब ये न्यूनतम विचलन की स्थिति में है, तो आर टू आपतन कोण और ये नब्बे जिसको निर्गत कोण कहते हैं, इन दोनों को ही कई बार अपवर्तन के कोण कहते हैं, इसे निर्गत, इसको आपतन कोण कहते हैं। तो ए बराबर होता है R one plus R two, R one plus R two, और हमें आर टू को यदि लिखना है आर वन के पदों में तो ए हमें दिया हुआ है, ए कितना है नब्बे, क्योंकि ये समकोणिक प्रिज्म है, तो आर टू कितना हो जाएगा नाइन्टी माइनस आर वन, इसको यहाँ यूज करने वाले हैं हम। फिर से लिखता हूं मैं स्नेल नियम से, क्या लिखेंगे म्यू, इस माध्यम का अपवर्तनांक, इसमें बनने वाले कोण का साइन, मतलब sine ninety minus R one is equal to, बाहर आएंगे तो वायु और sine ninety, sine ninety, sine ninety one होता है और ये होता है cos, sine ninety minus theta cos theta होता है, यानी ये हो गया म्यू कॉस आर वन बराबर वन, और इसलिए कॉस आर वन कितना हुआ, कॉस आर वन हुआ वन अपॉन म्यू। इसकी भी हमें जरूरत थी। अब ये सब हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको म्यू की वैल्यू चाहिए। तो पहले हमने निकाल लिया साइन आर वन, फिर निकाल लिया कॉस आर वन। अब इन दोनों इक्वेशंस को वर्ग करके जोड़ देते हैं, तो sine square R one plus cos square R one, ये तो वन हो जाएगा, sine square theta plus cos square theta one होता है। और इस तरफ क्या होगा, इसके आर एच एस का square one upon four mu square, four mu square, और इसके आर एच एस का स्क्वायर होगा वन अपॉन म्यू स्क्वायर, और वन अपॉन म्यू स्क्वायर कर दिया कॉमन, तो अंदर क्या बचा, अंदर बचा five by four LCM लेने पर यह है वन, वन बाय म्यू स्क्वायर किया कॉमन, तो ये हो गया फाइव अपॉन फोर, तो म्यू स्क्वायर बराबर हो गया फाइव बाय फोर। इसका इधर कर दिया तिर्यक गुणा फाइव बाय फोर, और इसका मतलब म्यू आ गया आपके पास रूट फाइव अपॉन टू। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, अब तक का सबसे डिफिकल्ट। और एक वो चुंबक वाला जिसका फॉर्मूला याद आने पर और थोड़ा पेशेंस रखने पर वो सॉल्व होता, पर ये क्वेश्चन तो अच्छा क्वेश्चन है, डिफिकल्ट क्वेश्चंस में आएगा ये, पर कुछ बच्चों से बन भी गया होगा। तो अब कभी आया तो आपको इस तरह से उसको सॉल्व करना है। फिर से बोल रहा हूँ मैं, आप फिर भी पेशेंस तो रखना ही है, परेशान नहीं होना। अब ये देखो बहुत आसान सा क्वेश्चन आया, क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित परिपथ में टर्मिनल ए और टर्मिनल बी के बीच तुल्य धारिता कितनी है। तो आप देख रहे हैं पांच संधारित्रों का संयोग किया यहाँ। अब यह है संतुलित व्हीट स्टोन ब्रिज, बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज। कैसे पता आपको कि ये संतुलित है? संतुलित व्हीट स्टोन सेतु कैसे पता? क्योंकि इसका और इसका अनुपात वही है वन इज टू वन जो इन दोनों का है। मतलब इस वाले को आप हटा सकते हैं मन ही मन में, और इनको हटाने के बाद ये दोनों आ जाएंगे श्रेणी क्रम में, ये दोनों आ जाएंगे श्रेणी क्रम में, और आपस में इनका होगा समांतर क्रम। तो दो माइक्रोफैरेड दो माइक्रोफैरेड के यदि श्रेणी क्रम में है तो इनका परिणामी कितना होगा, वो होगा वन। मैं जनरली बच्चों को बोलता हूं ऐसे याद रखो, के बी सी रीलोडेड, मतलब क्या है कहने का कि स्प्रिंग, ये स्प्रिंग नियतांक है, स्प्रिंग नियतांक। और ये क्या है, तो ये है पावर ऑफ बल्ब्स, मतलब बल्ब की शक्ति। जब बल्बों को हम श्रेणी या समांतर क्रम में जोड़ते हैं तब, तब की बात। तो के, बी और सी, सी धारिता, इनके सूत्र एक जैसे होते हैं, एक कोई भी याद आ गया तो बाकी याद आ जाएंगे। और इन दोनों के प्रतिरोध और ये क्या है प्रेरकत्व, इनके फॉर्मूले एक जैसे होते हैं। ये बहुत अच्छे से याद होता है हमें, R one plus R two plus R three series में, और one upon R one, one upon R two, one upon R three parallel में। वैसे ही इसका हो जाएगा L one plus L two plus L three किसमें, सीरीज में, और one upon L one plus one upon L two ये किसमें, पैरेलल में। जैसे इनके सूत्र हैं उनसे उल्टे इनके हैं, यानी संधारित्र यदि जोड़े हैं सीरीज में तो one upon C one plus one upon C two होगा। और फिर यदि दो माइक्रोफैरेड के दो यदि सीरीज में जुड़े हैं तो इक्विवेलेंट हो जाएगा सी बाय एन, ये रट सकते हैं आप।
कब? सीरीज में। सीरीज में यदि इनको जोड़ा हुआ है तब सी इक्विवेलेंट कितना होगा? सी अपॉन एन। और प्रतिरोधों के समांतर क्रम के लिए ऐसा होगा आर इक्विवेलेंट बराबर आर बाय एन। तो ये दो और दो मिलकर कितना हो जाएगा? ये एक, और ये दो ये दो मिलकर भी एक हो जाएगा, और ये आपस में हो जाएंगे समांतर में, यानी फाइनल रिजल्ट आएगा टू माइक्रोफैरेड, यानी ऑप्शन वन इसका करेक्ट है। तो ये इसका करेक्ट आंसर, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन। फिर वह राशियां जिनकी विमाएं घन कोण के समान है, घन कोण मतलब सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल आपको पता होगा इसकी इकाई होती है स्टेरेडियन, स्टेरेडियन या आपने गॉस लॉ में पढ़ा होगा सॉलिड एंगल, और इसकी इकाई तो होती है स्टेरेडियन, पर, पर ये होता है डायमेंशन लेस, विमाहीन, विमाहीन भौतिक राशि है। तो हमें यहाँ देखना पड़ेगा कि इनमें से कौन विमाहीन है। तो जैसे आपने प्रतिबल देखा, इन दोनों को विमाहीन होना चाहिए, तो कोण तो विमाहीन है पर प्रतिबल नहीं है, यानी ये ऑप्शन नहीं हो सकता। कोणीय चाल तथा प्रतिबल, तो प्रतिबल आ गया, कोणीय चाल ओमेगा, ओमेगा वो भी डायमेंशन लेस नहीं है, ओमेगा होता है थीटा अपॉन टी, थीटा तो डायमेंशन लेस है पर टी की डायमेंशन होती है, यानी इसकी भी डायमेंशन होती है और प्रतिबल की तो होती है बल बटे क्षेत्रफल, तो ये भी नहीं हो सकता। फिर विकृति तथा चाप, चाप मतलब तो एक लंबाई होती है, इसकी तो विमा होगी एल, यानी ये भी नहीं हो सकता। ये सही है और होना ही चाहिए, विकृति विमाहीन और कोण भी विमाहीन होता है, यानी ऑप्शन वन करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, एक मीटर लंबाई के स्टील के तार की, की प्रत्यास्थता सीमा, की प्रत्यास्थता सीमा तथा इसका प्रत्यास्थता गुणांक क्रमशः वो दोनों दिए हुए हैं एसआई यूनिट्स में, इस तार की लंबाई में वृद्धि है। तो यंग मॉड्यूलस, यंग प्रत्यास्थता गुणांक का सूत्र लिखना पड़ेगा। वो क्या होता है, प्रतिबल। प्रतिबल क्यों लिखा मैंने प्रतिबल यहाँ, क्योंकि वो सीधे आपको दिया हुआ है। प्रत्यास्थता की सीमा मतलब वो अधिकतम प्रतिबल जो तार पर लगाया जा सकता है, उसको कहते हैं उसके प्रत्यास्थता की सीमा, जिसके परे वो कैसा हो जाएगा, प्लास्टिक बन जाएगा, प्रत्यास्थ नहीं रह पाएगा, तो उसे कहते हैं अधिकतम प्रतिबल। यह है अधिकतम प्रतिबल जो तार पर लगाया जा सकता है, अधिकतम प्रतिबल। और यहाँ आएगा विकृति, और विकृति को तो आप ऐसा लिख सकते हैं, लंबाई में परिवर्तन स्मॉल एल अपॉन प्रारंभिक लंबाई। तो अब हमको क्या क्या दिया हुआ है इसमें से, हमको चाहिए ये है स्मॉल एल, ये हमें गिवन है अधिकतम प्रतिबल, और ये भी पता है।
एक मीटर लंबा तार है और यंग यंग्स मॉडुलस भी दिया हुआ है। तो इसको एल के लिए हमें सॉल्व करना है, ये एल तो ऊपर चला जाएगा और आएगा अधिकतम प्रतिबल, तो प्रत्यास्थता की सीमा वो दिए आठ गुणा दस की घात आठ, फिर कैपिटल एल वन ये हो गया, और वाई आएगा नीचे और एल इधर चला जाएगा, वाई को नीचे ले जाते हैं वो है दो गुणा दस की घात ग्यारह, तो ये चार बार कट गया और इसको ऊपर ले जाएंगे तो ये हुआ चार गुणा दस की घात माइनस तीन, और आंसर किस में आएगा, ये मीटर में, अभी मीटर में आएगा। तो इसमें से कौन सा सही है आंसर, तो मिलीमीटर में दिया हुआ है, तो ये सीधे लिख सकते हैं हम चार मिलीमीटर, चार मिलीमीटर इसको लिखा जा सकता है four into ten to the power minus three metre या चार मिलीमीटर, यानी ऑप्शन वन करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, उपरोक्त चित्र में एक तीव्र छड़, छड़ चुंबक, तीव्र छड़ चुंबक नहीं, यहाँ लिखना चाहिए था इनको प्रबल, स्ट्रॉन्ग छड़ चुंबक, प्रबल छड़ चुंबक परिनालिका एक से परिनालिका दो की ओर गति कर रही है। परिनालिका एक में प्रेरित धारा की दिशा तथा परिनालिका दो में प्रेरित धारा की दिशा क्रमशः दिशाओं में है। तो आप कैसे करेंगे इसको सॉल्व? ये एक परिनालिका है, ये एक परिनालिका है और एक मैग्नेट है, उसका साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है, और इसको इस तरह से चलाया जा रहा है। तो लेंज के नियम से सोचेंगे, जैसे इस परिनालिका के आखिरी इस फेरे की यदि बात करें, जो आखिरी वाला है उस फेरे की बात करें, उसकी वो उसकी ओर यदि साउथ जा रहा है तो साउथ के पास आने का विरोध करेगा, और विरोध करेगा तो खुद क्या बन जाएगा, साउथ। जो बिल्कुल सामने वाला पहला फेरा है उसकी बात कर रहा हूं मैं, वो साउथ बन जाएगा। साउथ बनने के लिए इस तरह से क्लॉकवाइज यानी दक्षिणावर्ती धारा बहनी चाहिए, उसमें धारा उत्पन्न होगी प्रेरण के कारण और वो धारा होगी दक्षिणावर्ती, और दक्षिणावर्ती यदि धारा है तो इसमें ये इस तरह निकल रही है यदि, तो इसमें से अंदर जा रही होगी, तो धारा कैसी हो गई, डीसी, डीसी इस परिनालिका में। तो ये परिनालिका टू है, तो परिनालिका टू के लिए आंसर होगा डीसी, मतलब या तो ये है या तो ये है, तो इन दोनों को तो बिल्कुल टिक नहीं करेंगे। अब इसकी बात करें, इस वाली परिनालिका के लिए आपको इस तरफ देखना पड़ेगा, और क्या देख रहे हैं आप, ये नॉर्थ उससे दूर जा रहा है, और नॉर्थ दूर जाने का विरोध करने के लिए वो भी साउथ बन जाएगा। साउथ बना मतलब दक्षिणावर्ती धारा, क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज धारा के लिए इसको इधर आना चाहिए और इसको इधर आना चाहिए, तभी इस लूप में आप देख रहे हो धारा क्लॉकवाइज होगी। तो थोड़ा सोचना पड़ेगा, वो है ए बी, यानी इसका आंसर ये सही है, option one is current A correct, A B and B C, ये प्रणालिका एक है, तो इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन, एक ग्रह का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटे दसवां भाग है। तो किसी प्लैनेट यानी किसी ग्रह का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटे दस है, ये एक जानकारी दी है। तथा इसका व्यास पृथ्वी के व्यास का आधा है, व्यास यदि आधा है तो त्रिज्या भी आधी ही होगी। तो उस प्लैनेट की रेडियस कैसी है, पृथ्वी की त्रिज्या का आधा है। मतलब ये दो बातें हमको बताई हुई हैं। उस ग्रह पर गुरुत्वीय त्वरण कितना होगा ये हमको ज्ञात करना, ये मानते हुए कि पृथ्वी पर वो 9.8 है, क्योंकि बाकी कुछ नहीं बोला है, सीधे आंसर्स में दिखाई दे रहा है आपको। तो फिर कैसे करेंगे, तो आपको एक फॉर्मूला पता होगा गुरुत्वीय त्वरण का, स्मॉल जी बराबर होता है G M upon R square. तो प्लैनेट के लिए यदि बात कर रहे हो तो जी पी उस ग्रह पर गुरुत्वीय त्वरण, जी उस ग्रह का द्रव्यमान और यहाँ आएगा उसकी त्रिज्या का वर्ग। ठीक है, अब यहाँ वैल्यू डालते हैं, जी एम पी वो है एम ई बाय टेन, ये आ गया, और R P square, R P square मतलब इसका स्क्वायर, तो ये हो जाएगा R E square upon four, वो फोर ऊपर चला गया, और फोर बाय टेन को अलग लिख लें यदि, तो बचता क्या है, बचता है G M E upon R E square. और ये क्या है, ये है पृथ्वी पर जी का मान, वो कितना होता है 9.8, और ये होगा 0.4, तो 9.8 में 0.4 का मल्टीप्लाई करने से आंसर आ जाएगा। ये बत्तीस, तीन, छत्तीस और तीन उनचालीस, और दो के बाद डेसिमल दशमलव three, three point nine two, three point nine two मतलब ऑप्शन फोर करेक्ट हो गया। तो आसानी से ये भी सॉल्व हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन, सूची एक व सूची दो से मिलान कीजिए। सूची वन में दिए हैं हाइड्रोजन की स्पेक्ट्रमी रेखाएं निम्नलिखित स्तरों के संक्रमणों के लिए, और सूची दो में तरंग दैर्ध्य नैनोमीटर में। तो इसको थोड़ा ट्रिक से आपको सॉल्व करना पड़ेगा, क्योंकि आप सॉल्व करने जाएंगे तो बहुत समय लग जाएगा। जैसे आप देख रहे हैं संक्रमण हो रहा है दो में, इसमें तीन से दो, चार से दो, पाँच से दो, छः से दो, तो संक्रमण हो रहा है दो में, यानी ये बामर सीरीज है। और कुछ बच्चों को याद होगा कि बामर सीरी, सीरीज की जो मैक्सिमम वेवलेंथ होती है वो ये होती है, यानी ए का ऑप्शन तीन मैच हो रहा है।
और आप इनमें जाएंगे ऑप्शंस में तो आप देख रहे हैं ए के साथ केवल यही मैच हो रहा है, मतलब आगे कुछ सॉल्व वॉल्व नहीं करना है, सीधे इसको टिक करके आगे बढ़ जाना है। और यही एग्जामिनर आपसे चाहता था कि आप इसको थ्योरेटिकली सोचकर कर लें, थ्योरेटिकली सोचकर। या यहाँ आप देख रहे हैं इनका जो अंतर है वो सबसे कम है, इसलिए इसमें तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा मिलेगी, ऐसा भी सोचा जा सकता था। तो इसका मैच हो गया ए के साथ में थ्री, बाकी को आप मैच करो या मत करो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका आंसर है टू। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अध्रुवित प्रकाश पुंज किसी कांच की सतह पर बूस्टर कोण पर टकराता है। आपने पढ़ा होगा ये बूस्टर नहीं है, ये है ब्रूस्टर। ब्रूस्टर कोण पर टकराता है तो परिवर्तित प्रकाश आंशिक ध्रुवित होगा। तो सीधे यहां आना है आपको, इसको ध्यान से आप पढ़ना। परिवर्तित प्रकाश पूर्णतः ध्रुवित, परंतु अपवर्तित प्रकाश आंशिक ध्रुवित होता है। यही जो नियम है यही कहलाता है ब्रूस्टर का नियम। तो ब्रूस्टर का नियम ही पूछ लिया गया है, ऑप्शन फोर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक का सूची दो से मिलान कीजिए। इसको भी आपको लॉजिक के साथ करना है, थोड़ा सा चालाकी दिखाना है। सूची एक में कुछ पदार्थ लिखे हुए हैं और सूची दो में चुंबकीय प्रवृत्ति ससेप्टिबिलिटी लिखी हुई है। सबसे पहले आप इधर ध्यान दें, अचुंबकीय। अचुंबकीय मतलब जिसको चुंबकित नहीं कर सकते, और चुंबकित यदि नहीं कर सकते हैं तो उसकी ससेप्टिबिलिटी जीरो होगी। ससेप्टिबिलिटी जीरो होगी मतलब डी मैच हो रहा है वन के साथ में। और यहां ध्यान दें, यदि प्रतिचुंबकीय मतलब डायामैग्नेटिक, उसके लिए नेगेटिव होती है ससेप्टिबिलिटी, मतलब ये टू के साथ मैच हो रहा है, बस आपका काम बन गया। ए ए टू इसमें है और ए टू इसमें है, मतलब ये दोनों हो नहीं सकते, इन दोनों में से कोई होगा। और डी है वन जो इसके साथ मैच हो रहा है, मतलब ऑप्शन वन करेक्ट है। एग्जामिनर भी आपसे यही चाह रहा था, नहीं तो इसमें आपको ज़्यादा टाइम खर्च नहीं करना है। तो अगला क्वेश्चन, समान द्रव्यमान के दो पिंड ए तथा बी, ऐसे हैं दो समान द्रव्यमान के पिंड, मान लेते हैं इनका द्रव्यमान है एम। समान द्रव्यमान के दो पिंड ए तथा बी पूर्णतया अप्रत्यास्थ एक विमीय संघट्ट करते हैं, इनके बीच परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन होता है। तो आपको पता है कि ये दोनों जुड़ जाएंगे एक दूसरे से और किसी उभयनिष्ठ वेग से आगे बढ़ेंगे। आगे बोल रहे हैं संघट्ट से पूर्व पिंड ए का वेग v1 है और जबकि पिंड बी विराम में है, तो इसकी तो वेलोसिटी जीरो है और इसकी इनिशियल वेलोसिटी v1 है। और फिर क्या बोल रहे हैं, संघट्ट के पश्चात निकाय का वेग v2 है, इन दोनों का मिलकर एक निकाय बन गया जिसका द्रव्यमान हो जाएगा 2m।
और इसका वेग है v2, तो हमको बताना है अनुपात v1 अपॉन v2 कितना है। तो यहाँ लगाएंगे हम संवेग संरक्षण का नियम। टक्कर के पहले निकाय का संवेग कितना होगा, mv1, इसका तो कोई संवेग होगा नहीं, तो ये टोटल मोमेंटम पहले और बाद में दोनों आप साथ चल रहे हैं तो कुल द्रव्यमान 2m और वेग इस निकाय का v2 है, m कट गया। हमसे पूछा क्या है v1 अपॉन v2, तो ये आ गया दो अनुपात एक, ये इसका आंसर है टू इज टू वन। आसान सा क्वेश्चन है। उपरोक्त नाभिकीय उत्सर्जन के लिए उत्पाद Q की द्रव्यमान संख्या व परमाणु क्रमांक क्रमशः हैं। तो आपको पता होगा कि ये न्यूक्लियस का सिंबल होता है X, और यहाँ लिखा होता है परमाणु क्रमांक और यहाँ लिखा होता है द्रव्यमान संख्या। ये उसका केमिकल सिंबल है X। तो यह द्रव्यमान संख्या और यह परमाणु क्रमांक। तो ऐसा ही न्यूक्लियस दिया हुआ है टू नाइन्टी एटी टू, और इस न्यूक्लियस में से उत्सर्जित होता है एक अल्फा कण। तो अल्फा कण जब भी उत्सर्जित होगा तो ये Z दो से कम हो जाएगा 80, और A ये चार से कम हो जाएगा मतलब 286, और एक नया न्यूक्लियस बनेगा Y। और उसके बाद क्या हुआ, फिर इसमें से उत्सर्जित हुआ E प्लस। E प्लस मतलब होता है पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन। और पॉजिट्रॉन जब भी उत्सर्जित हो तो याद रखो कि द्रव्यमान संख्या तो नहीं बदलती और ये परमाणु क्रमांक एक से कम हो जाता है, मतलब ये हो जाएगा 79, और दूसरा एक न्यूक्लियस बन गया Z। और फिर इसमें से उत्सर्जित हुआ बीटा नेगेटिव। बीटा नेगेटिव और इलेक्ट्रॉन एक ही बात है। बीटा नेगेटिव इसमें से उत्सर्जित हुआ, तब क्या होगा, ये एक से बढ़ जाएगा परमाणु क्रमांक और पर द्रव्यमान संख्या उतनी ही रहेगी। तो फिर से एक नया न्यूक्लियस बन गया P। हमसे पूछा है इस Q के बारे में, फिर से एक इसमें से इलेक्ट्रॉन निकलता है, इलेक्ट्रॉन या बीटा पार्टिकल एक ही बात है। तो क्या होगा, ये एक से बढ़ जाएगा यानी 81 और 286 उतना ही रहेगा। और आखिरी न्यूक्लियस बना है Q, और Q के संगत हमसे द्रव्यमान संख्या और परमाणु क्रमांक पूछे हुए हैं, मतलब आंसर हो जाएगा 286 81, आंसर 4 इज करेक्ट। <clears throat> अगला क्वेश्चन, यदि x is equal to, यदि x is equal to है 5 sin sin pi t plus pi by three, तो देखकर समझ में आ गया होगा कि विस्थापन समीकरण है सरल आवर्त गति का। तो x is equal to 5 sin pi t plus pi by three metre सरल आवर्त गति करते हुए एक कण की गति को प्रदर्शित करता है। गति का आयाम तथा आवर्तकाल क्रमशः कितने होंगे। तो बस क्या करना चाहिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो इसको एसएचएम की स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ कंपेयर कर देना चाहिए। तो y is equal to A sine omega t plus phi के साथ जैसे ही आप इसको कंपेयर करेंगे, ये मीटर में दिया हुआ है तो ये है एम्पलीट्यूड, तो एम्पलीट्यूड आ गया 5 मीटर के बराबर, एम्पलीट्यूड इज 5 मीटर। तो इन्हीं दोनों में से कोई सही होगा, क्योंकि इधर सेंटीमीटर में लिखा हुआ है, ये दोनों गलत। 2 या 4 में से कोई एक सही है। दूसरा फिर पूछा है हमसे आवर्तकाल, तो कंपैरिजन पर हम देख रहे हैं ओमेगा, ओमेगा कितना है, ओमेगा है पाई रेडियन प्रति सेकंड, और इसलिए टाइम पीरियड हो जाएगा 2 pi upon omega, omega pi डाल देंगे यदि तो यह आ जाएगा 2 सेकंड के बराबर, यानी आवर्तकाल है 2 सेकंड, 5 मीटर 2 सेकंड, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्या बोल रहे हैं, 4.5 सेंटीमीटर त्रिज्या की एक बारीक <clears throat> समतल वृत्ताकार चकती को पानी की सतह पर धीरे से रख दिया जाता है। यदि पानी का पृष्ठ तनाव 0.07 न्यूटन प्रति मीटर हो तो इसको पानी की सतह से अलग करने के लिए आवश्यक आधिक्य बल कितना होगा, मतलब ही उसके भार के अतिरिक्त कितना बल लगाना पड़ेगा। तो ऐसी है वो चकती और उसकी हमको दे रखी है रेडियस, उसकी रेडियस दी है 4.5 सेंटीमीटर और ये तैर रही है किसमें, पानी की सतह पर, पानी की सतह पर इसको तैराया गया है, हमको इसको उठाना है ऊपर, तो कितना आवश्यक आधिक्य बल लगेगा। आसान है बहुत, सरफेस टेंशन यदि टी हो तो इसकी ये परिधि कितनी होगी, 2 पाई आर, यानी total force 2 pi r into T का लग रहा होगा, और इतना ही बल ऊपर लगाना पड़ेगा ताकि इसको क्या किया जा सके, पानी की सतह से अलग किया जा सके। बस ये इसका आंसर है। इसमें वैल्यूज डालकर इसको सॉल्व करना है। तो 2 पाई की जगह 22/7, रेडियस कितनी दी है 4.5 पर सेंटीमीटर में है वो, तो 4.5 into ten raise to the power minus two, और सरफेस टेंशन 7/100 कर देते हैं, ऐसा यूनिट्स में ही है वो, तो ये 7 कैंसिल, <clears throat> और बस हम इनका मल्टीप्लिकेशन करना है, एक 10 और यहाँ बढ़ा दिया मैंने, तो ten to the power minus three ऊपर जाएगा, तो क्या हो जाएगा ten to the power minus five ऐसा हो जाएगा, और बचते हैं ये तीनों, 45 दूनी होंगे 90, इसमें 22 का गुणा करना है, तो क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा 1980, 1980, और ये आंसर आएगा किसमें, बल है ये, तो न्यूटन में आएगा आंसर।
अब देखते हैं इसमें से कौन सा सही है, वन नाइन एट ज़ीरो, तो ये दोनों तो हो नहीं सकते हैं, ये बिल्कुल नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, इन दोनों में से कोई एक है। और मतलब इसको मिली न्यूटन में हमको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। मिली का मतलब ten to the power minus three बचाना है, और ten to the power minus two को नीचे ले गए तो टेन टू दी पावर क्या बन गया two, ten to the power two मतलब इसको सौ से भाग लगा देना है। नाइनटीन पॉइंट एट ये आंसर आया न्यूटन में भी, nineteen point eight into ten to the power minus three मतलब ही नाइनटीन पॉइंट एट मिली न्यूटन, ये इसका आंसर होगा। ऑप्शन वन इज करेक्ट। फिर अगला, <clears throat> दिए गए लॉजिक परिपथ का निर्गत वाई किसके निर्गत के समान है? तो ये कौन सा गेट है? एंड गेट, ये और गेट है और इसमें लगा हुआ है ये सर्कल, मतलब ये है नैंड गेट और ये है नॉर गेट, और इनके जो आउटपुट्स हैं वो नॉर गेट में इनपुट हैं। हमको वाई के बारे में बताना है, तो बुलियन अलजेब्रा से या ट्रुथ टेबल से इसको सॉल्व आप करेंगे तो इसका आंसर आने वाला है एंड गेट। नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए तथा दूसरे को कारण आर से चिन्हित किया गया है। अभिकथन ए four into ten to the power minus six coulomb metre परिमाण द्विध्रुव आघूर्ण सदिश पी वाले द्विध्रुव के केंद्र से दो मीटर की दूरी आर पर किसी अक्षीय बिंदु पर विभव plus minus nine into ten to the power three volt है। तो पहले इसको ही चेक करते हैं अभिकथन सही है क्या। V कितना होता है किसी द्विध्रुव से अक्षीय स्थिति में, तो वो होता है K, मतलब ही one upon four pi epsilon naught K P upon R square, बल्कि यहाँ आता है P cos theta upon R square. अब यदि ये है हमारा द्विध्रुव, ये ऋणावेश ये धनावेश, P की दिशा इधर होगी। अब यदि कहीं ऐसे किसी बिंदु पर अक्षीय स्थिति में <clears throat> विभव निकाल रहे हैं तो थीटा जो होगा आर और पी के बीच का कोण वो हो जाएगा जीरो, तो कॉस जीरो होता है वन, यानी विभव आएगा one upon four pi epsilon naught P upon R square. किसी बिंदु पर जो अक्षीय स्थिति में है और पी और आर समांतर है, और इस तरफ कहीं यदि बात करें तो पी और आर एंटी पैरेलल हो जाएंगे, विपरीत समांतर, यहाँ आएगा कॉस वन एट्टी तो माइनस आ जाएगा, मतलब फॉर्मूला ऐसे ही रहेगा, प्लस प्लस और माइनस साइन और आ जाएंगे यहाँ, यानी ये है विभव निकालने का सूत्र। अब यहाँ जो हमको अभिकथन ए में बोला हुआ है उससे विभव प्राप्त करते हैं, तो ये होगा nine into ten to the power nine, तो प्लस माइनस तो यहाँ आएगा ही। फिर पी, पी दिया हुआ है हमको four into Ten to the power minus six coulomb metre द्विध्रुव आघूर्ण का परिमाण, और नीचे आएगा आर स्क्वायर, आर है दो मीटर तो ये हो जाएगा चार। और ऐसा सूत्र कब होता है? जब वो शॉर्ट डायपोल हो। शॉर्ट डायपोल का मतलब आर के सामने ए बहुत कम हो या ए के सामने आर बहुत ज़्यादा हो, जैसा कि यहाँ हो रहा है। यहाँ आप देख रहे हैं ten to the power minus six और इधर है वो दो मीटर, यानी शॉर्ट डायपोल है। शॉर्ट डायपोल के लिए विभव का ये सूत्र है। प्लस माइनस क्यों आते हैं? इधर निकालें तो प्लस, इधर निकालें तो माइनस। और इसको सॉल्व करने पर चार तो कट गया, ये कितना आया? Plus minus nine into ten to the power three. और हम सॉल्व कर रहे हैं इसको एस आई में, यानी वोल्ट में आंसर आएगा nine into ten to the power three volt. और यही बोला एम से, मतलब अभी कथन ए तो सही है। अब कारण में क्या बोला है? V बराबर plus minus one upon four pi epsilon naught two P upon R square, जहां आर द्विध्रुव के केंद्र से दो मीटर की दूरी पर स्थित किसी अक्षीय बिंदु की दूरी है। तो क्या ये सूत्र होता है क्या? तो हमको मालूम है यहाँ टू नहीं आता, इस टू को हटा दें तो ये सही होगा, टू के होने पर ये गलत है। तो आंसर क्या हो गया? ए सही है परंतु आर गलत है, ए सही है परंतु आर गलत है, ऑप्शन थ्री इज करेक्ट. अगला क्वेश्चन, एक बैलगाड़ी का पहिया चित्र अनुसार एक समतल सड़क पर लुढ़क रहा है। यदि दिखाई गई दिशा में इसकी रेखीय चाल v हो तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? चक्र पर P और Q क्रमशः कोई उच्चतम न्यूनतम बिंदु है। तो ये बात हो रही है रोलिंग की, <coughs> रोलिंग की बात हो रही है, और ये उस व्हील का सेंटर ऑफ मास है, द्रव्यमान केंद्र, जिसका ये दे रखा है वेग। अब जब रोलिंग होती है तो ये पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, संपर्क बिंदु, इसकी वेलोसिटी तो जीरो होती है, और इसकी वेलोसिटी आप सॉल्व करेंगे तो आएगी टू we. तो स्टैंडर्ड केस है, तो इसमें P तेज चल रहा है, उससे धीमे है सेंटर ऑफ मास, और ये तो रेस्ट में है। तो आंसर आपको मिल जाएगा, बिंदु P बिंदु Q से धीरे गति करता है, गलत है ये। बिंदु P बिंदु Q से तेज गति करता है, बिंदु P बिंदु Q से Q से तेज गति करता है, दोनों बिंदु P और Q समान चाल से गति करते हैं, गलत। बिंदु P की चाल शून्य है, यानी ये आंसर सही है। ये रेस्ट में और ये टू we से चलेगा जब रोलिंग हो रही होगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, एक समांतर प्लेट संधारित्र को एक प्रतिरोध द्वारा एक बैटरी से जोड़कर, ये सेक्शन बी शुरू हो गया, इसमें से कोई दस आपको करने थे, हम तो सभी कुछ सभी करेंगे। एक समांतर प्लेट संधारित्र को एक प्रतिरोध द्वारा एक बैटरी से जोड़कर आवेशित किया गया है। यदि परिपथ में धारा आई हो तो परिपथ में जो धारा बोली गई है यह है कंडक्शन करंट, अब आप हिंदी में इसको देख लेना, क्या कहते हैं कंडक्शन करंट, जो तारों में से बह रहा है। तो प्लेटों के बीच अंतराल में कोई धारा नहीं है, धारा तो होती है, उसी को कहते हैं विस्थापन धारा। और कंडक्शन धारा और विस्थापन धारा ये दोनों बराबर होती हैं। तो आई परिमाण की समान विस्थापन धारा आई की समान दिशा में बहती है, आई की विपरीत दिशा में ये गलत, तो इसमें से ये ऑप्शन सही है। आई यदि है कौन सी धारा जो परिपथ में बह रही है, मतलब ही तारों में से बह रही है, आवेशन के लिए जो तार जोड़े गए उनमें यदि आई बह रही है उसी को कहते हैं कंडक्शन करंट। उतनी ही धारा उसी दिशा में होती है जिसको कहते हैं विस्थापन धारा प्लेटों के बीच। यानी ये ऑप्शन सही है, आई परिमाण की समान विस्थापन धारा आई की समान दिशा में बहती है। यह आपने विद्युत चुंबकीय तरंगों में पढ़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन, मुक्त आकाश में संचरित विद्युत चुंबकीय तरंग में कौन सा गुण नहीं होता? अनुप्रस्थ प्रवृत्ति की होती हैं। विद्युत क्षेत्र में ऊर्जा घनत्व चुंबकीय क्षेत्र में ऊर्जा घनत्व के बराबर होता है, ये भी सही है। और ये है उसका वेग विद्युत चुंबकीय तरंगों का, या चाल है ये इनकी, ये भी सही है। वेग समान चाल से गतिमान आवेशों द्वारा उत्पन्न होती है, ये गलत है, बल्कि वो त्वरित आवेशों से उत्पन्न होती है, ना कि यूनिफॉर्म स्पीड से चलने वाले आवेशों द्वारा। तो यहाँ यदि ऐसा होता त्वरित गति कर रहे आवेशों द्वारा उत्पन्न होती तो सही हो जाती। एक्सेलरेटेड चार्ज से उत्पन्न होती हैं विद्युत चुंबकीय तरंगें, मतलब ये ऑप्शन गलत है और हमको यही मालूम करना था जो कौन सा गुण नहीं होता। तो नहीं वाला जब भी क्वेश्चन होता है तो अंडरलाइन कर लेना चाहिए नहीं को। तो अगला क्वेश्चन करते हैं। एक सूक्ष्म दूरदर्शी, सूक्ष्म दूरदर्शी के अभिदृश्यक लेंस की फोकस दूरी 140, नेत्रिका की फोकस दूरी 5 है। दूर स्थित वस्तु को देखने के लिए दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता कितनी है? तो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, कोणीय आवर्धन चाहिए। और जब अनंत की वस्तु को देख रहे होते हैं किसी दूरदर्शी से तो F O upon F E करना था बस हमको। 140 अपॉन 5 तो ये 28 आ जाएगा। ऑप्शन 2 इज करेक्ट। अगला क्वेश्चन, दो हीटर ए तथा बी की शक्ति दर 1 किलोवाट 2 किलोवाट है, वे दोनों पहले श्रेणी क्रम में फिर समांतर क्रम में एक स्थिर शक्ति स्रोत से जोड़े जाते हैं। इन दोनों स्थितियों में निर्गत शक्तियों का अनुपात है। तो पहले आपको ये याद आ जाना चाहिए जो पहले भी मैंने आपको बताया था, के बी सी रीलोडेड, यानी ये है बल्ब, बल्ब और हीटर एक ही बात है, क्योंकि बल्ब और हीटर में एक फिलामेंट ही तो होता है।
तो शक्ति उसी पर निर्भर करती है। तो बल्ब्स को जब सीरीज में जोड़ेंगे दो बल्बों को, तो जो पावर आएगी श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में जो पावर आएगी उसका ये सूत्र है। यदि याद आ गया तो बहुत अच्छा होगा, बहुत कम समय में आंसर आ जाएगा। ये श्रेणी क्रम का सूत्र याद कैसे आएगा? तुमको मालूम है कैपेसिटर सीरीज में one by C one, one by C two होते हैं। तो दो बल्ब यदि श्रेणी क्रम में जोड़े हैं तो नेट पावर क्या होगी? तो P one P two upon P one plus P two. और यदि इनको समांतर क्रम में जोड़ा जाएगा तो समांतर क्रम में यानी P पैरेलल ये हो जाएगा P one plus P two. अब हमको अलग अलग उनकी शक्तियां दे रखी हैं, बस यहाँ वैल्यूज डाल देते हैं। पी वन पी टू मतलब one into two upon one plus two, ये किलो वाट में सीरीज में, और P one plus P two मतलब थ्री किलो वाट। हमको चाहिए क्या है? हमको चाहिए दोनों स्थितियों में निर्गत शक्तियों का अनुपात, मतलब P S upon P P आपको चाहिए। तो पी एस है टू बाय थ्री और पी पी है थ्री, यानी अनुपात हो गया दो अनुपात नौ। तो इजीली ये सॉल्व हो जाएगा यदि ये याद आ जाता है तो। तो आपने देखा ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। <clears throat> पांच तरह के क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे यदि इतना सा याद रखा तो, और इनमें से कोई एक याद आ गया तो बाकी सब याद आ जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित ग्राफ में एक आदर्श गैस के तीन दाबों P1, P2, P3 पर पीवी वक्र प्रदर्शित करता है, जहां T द्रव तापमान, V आयतन, जिसकी चार्ल्स नियम की बिंदु रेखा द्वारा तुलना की गई है। तो सिर्फ हम इसकी बात करेंगे, चार्ल्स का नियम लगाएंगे। PV is equal to mu R T, आदर्श गैस समीकरण, और दाब नियत है, दाब नियत है और ग्राफ खींचा गया T और V के बीच में, तो ये T और V को इसके नीचे ले जाते हैं, T upon V, T upon V बराबर होगा P अपॉन म्यू आर, जिस ग्राफ की होगी प्रवणता, इन ग्राफ्स की जो डॉटेड लाइन से दिखाएं सरल रेखीय, और ये होगा कांस्टेंट क्योंकि दाब कांस्टेंट है, म्यू आर भी कांस्टेंट है, ये होगा नियतांक। पर इसके नियतांक होने पर हम तो बात करेंगे किस किस की, T और V की, T और V की, ये दोनों नियतांक हैं, दोनों प्रोपोर्शनल हैं। पर यदि आप इस पर ध्यान दें, इस पर और इस पर, तो आप देख रहे हैं थीटा जिसके लिए सबसे ज्यादा होगा प्रेशर भी उसके लिए ज्यादा होगा, तो स्लोप या प्रवणता जिसकी ज्यादा तो टेन थीटा भी ज्यादा और P1 भी ज्यादा, यानी P1 is greater than P2 is greater than P3। ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, फोर सही हो जाएगा, P1 is greater than P2 is greater than P3।
एक वस्तु की गति का वेग समय ग्राफ नीचे प्रदर्शित है। वीटी ग्राफ दिया हुआ है, हमको चाहिए उचित त्वरण समय ग्राफ। वीटी ग्राफ से एटी ग्राफ प्रोड्यूस करना है। उसके पहले ये मान लेते हैं ये समय तो जीरो दिया है, ये टी वन है इंस्टेंट, ये इंस्टेंट है टी टू, ये इंस्टेंट है टी थ्री और ये टी फोर। तो बात करना आसान हो जाएगा। अब वीटी ग्राफ दिया, एटी ग्राफ चाहिए। अब वीटी ग्राफ की क्या प्रॉपर्टी होती है, इसकी जो प्रवणता होती है वो प्रवणता त्वरण को प्रदर्शित करती है। तो यदि हम इस अंतराल की बात करें, कहां से कहां, जीरो से जीरो से टी वन, तो जीरो से टी वन के दौरान वेलोसिटी जीरो है और वेलोसिटी जीरो होने से एक्सेलरेशन जीरो होगा। ये पहला अंतराल। तो देख रहे हैं आप ये ग्राफ खाली पड़े हुए हैं चारों। मूल बिंदु से शुरू किया समय शून्य से, तो कुछ देर त्वरण शून्य है। तो ये इस अंतराल के लिए जीरो से टी वन के लिए। अब यदि टी वन से टी टू की बात करें, इस अंतराल के लिए बात करें टी वन से टी टू, तो आप देख रहे हैं सरल रेखा है वीटी ग्राफ और इसकी प्रवणता त्वरण प्रदर्शित करती है। तो थीटा ये कांस्टेंट है, तो tan थीटा मतलब ही एक्सेलरेशन कांस्टेंट रहेगा, और क्योंकि थीटा लेस देन 90 है इसलिए एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव और कांस्टेंट। तो इसमें तो बदल रहा है ये, इसमें भी बदल रहा है और इसमें नीचे दिखाया हुआ है, मतलब ये ग्राफ सही होना चाहिए। यहाँ देख रहे हैं आप त्वरण कैसा है <clears throat> टी वन से टी टू के दौरान वो है कांस्टेंट और पॉजिटिव, मतलब ऑप्शन तो यही सही है। पर यदि आगे और चेक लगाना है तो टी टू से टी थ्री में क्या हो रहा है, टी टू से टी थ्री इस दौरान वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई और वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई मतलब त्वरण शून्य है। तो ये देखो त्वरण शून्य है। और फिर यदि टी थ्री से टी फोर की बात करें, टी थ्री से टी फोर की यदि बात करेंगे तो इसी तरह थीटा कांस्टेंट है तो ये तो कांस्टेंट है, पर थीटा क्योंकि नब्बे से ज्यादा है, अधिक कोण है, ऑब्ट्यूज एंगल है, तो tan थीटा नेगेटिव होगा, मतलब ही एक्सेलरेशन नेगेटिव होगा और इसीलिए उसे यहाँ दिखाया हुआ है। तो कंफर्म हो गया, वेरीफाई हो गया कि यही ग्राफ है। तो हमको एक वीटी ग्राफ देकर पूछा था एटी ग्राफ, इसका आंसर थ्री सही है। फिर अगला क्वेश्चन, वह परिपथ चुनिए जो ब्रिज की संतुलन प्राप्त कर सके। तो व्हीट स्टोन ब्रिज है, इसके संतुलन के लिए कौन सा परिपथ सही है ये हमको बताना है। तो आप देख रहे हैं कि दो रजिस्टर तो इधर लगे हुए हैं दस ओम दस ओम के, और इधर एक पंद्रह ओम का है हर सर्किट में, और एक पांच ओम के साथ एक डायोड लगा हुआ है। तो पहले तो ये देखें कि डायोड आ, कैसा है, अग्र अभिनत है मतलब फॉरवर्ड बायस है या पश्च अभिनत है। तो ये नेगेटिव टर्मिनल है इस बैटरी का, नेगेटिव टर्मिनल इधर जुड़ा है और पॉजिटिव टर्मिनल इधर, मतलब ये कैसा है, अग्र बायसित। अग्र बायसित है और जरूरी नहीं है कि ये आदर्श डायोड हो, इसका प्रतिरोध शून्य होना जरूरी नहीं है। तो यदि ये अग्र बायसित है और इसका प्रतिरोध कुछ है नॉन जीरो, तो इसके प्रतिरोध को वो बढ़ाएगा, क्योंकि ये दोनों श्रेणी क्रम में हो गए। मान लो इसका रेजिस्टेंस आर है तो टोटल रेजिस्टेंस इधर फाइव प्लस आर होगा, मतलब बढ़ गया। और हम बढ़ाना ही चाहेंगे यदि ये संतुलन, ये ब्रिज को हमें संतुलित करना है, क्योंकि इधर अनुपात है एक अनुपात एक, इधर ये पंद्रह है, इसे बदल नहीं सकते, इसे भी नहीं, इसे ही बदल सकते हैं। यदि ये पंद्रह बना दिया जाए इस ब्रांच का रेजिस्टेंस, तो ये ब्रिज बैलेंस हो जाएगा। तो ये अग्र अभिनत है, मान लो इसका रेजिस्टेंस है दस ओम, तो श्रेणी क्रम में होने की वजह से पंद्रह हो जाएगा, और पंद्रह और पंद्रह का अनुपात एक अनुपात एक होकर ये ब्रिज आराम से बैलेंस हो जाएगा। इसका मतलब इन तीनों को गलत होना चाहिए। अब देखते हैं क्या गलती है इसमें। जैसे इसमें आप देख रहे हैं डायोड है तो अग्र अभिनत, पर इसके साथ ये है समांतर क्रम में। समांतर क्रम में जब दो होते हैं, जैसे यहाँ कितना आया, दस ओम आया था, दस ओम आया था, तभी ये टोटल पंद्रह हुआ, तभी अनुपात एक अनुपात एक हुआ। तो यदि ये दस है, ये पांच है, तो दस गुणा पांच अपॉन पंद्रह, दस बटे तीन, मतलब थ्री पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा इसका रेजिस्टेंस, जो इसके साथ समान अनुपात में नहीं होगा, मतलब ये सही नहीं है। फिर अब इसे देखें तो ये डायोड कैसा है, तो ये डायोड है अग्र अभिनत, अग्र अभिनत है या पश्च अभिनत है, ये धन को जोड़ा है ऋण से, मतलब ये है रिवर्स बायस्ड, पश्च अभिनत। और पश्च अभिनति में क्या होगा, पश्च अभिनति में तो ये ब्रांच ही काम नहीं करेगी, इसको हमको उठाकर अलग करना पड़ेगा, तो फिर वो चार भुजाओं वाला वो ब्रिज रह ही नहीं पाएगा, यानी ये भी संभव नहीं है। अब इसको यदि देखें तो ये धन है, ये धन और ये ऋण, मतलब ये भी उसी कारण से संभव नहीं है, क्योंकि आ जाएगा पश्च अभिनति में, और पश्च अभिनत में ये ब्रांच ही काम नहीं करेगी, और इसलिए ये भी नहीं हो सकता। तो ऑप्शन वन करेक्ट है और आपको ये आर्गुमेंट समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन करेंगे।
यदि एक सरल लोलक में गोलक का द्रव्यमान इसके मूल द्रव्यमान के तीन गुने तक बढ़ा दिया जाता है तथा इसकी प्रारंभिक लंबाई आधी कर दी जाए तो दोलन का नया आवर्तकाल प्रारंभिक आवर्तकाल का एक्स बाई टू गुना हो जाता है, तब एक्स का मान क्या है? तो बात हो रही है सरल लोलक की, या उसका आवर्तकाल, और आवर्तकाल द्रव्यमान पर तो निर्भर ही नहीं करता, तो तीन गुने या कितने भी गुने कर दें टाइम पीरियड पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और लंबाई के साथ इसका क्या संबंध है? तो टी समानुपात में है वर्गमूल लंबाई का, T proportional to root L. अब प्रारंभिक लंबाई आधी कर दी तो ये नया आवर्तकाल, ये पुराना आवर्तकाल, नई लंबाई आधी कर दी पुरानी से, मतलब ये आ गया वन अपॉन रूट टू, नए आवर्तकाल और पुराने आवर्तकाल का अनुपात। और ये दिया हुआ है एक्स बाई टू के बराबर, ऐसा बोला है नया आवर्तकाल प्रारंभिक आवर्तकाल का, नया आवर्तकाल प्रारंभिक आवर्तकाल का एक्स बाई टू है, ये रिलेशन दिया है। तो यहाँ से टी डैश बाई टी कितना होगा, वो होगा एक्स अपॉन टू। तो टी डैश बाई टी ये आया है, इसको किससे इक्वेट कर दें, एक्स बाई टू से, और टू का किया क्रॉस मल्टीप्लाई तो टू अपॉन रूट टू, और ये हो जाएगा रूट टू के बराबर, यानी एक्स का मान रूट टू होना चाहिए, ऑप्शन टू करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन, एम द्रव्यमान तथा आर त्रिज्या की पृथ्वी के तल से टू आर ऊंचाई पर स्थित एक वृत्ताकार कक्षा में एम द्रव्यमान के किसी उपग्रह को पृथ्वी तल से प्रक्षेपित करने के लिए न्यूनतम आवश्यक ऊर्जा कितनी होगी? तो ये हो गई पृथ्वी, इसका द्रव्यमान एम और त्रिज्या है आर, और इसके इसकी सतह से इसकी सतह से एक एक एम द्रव्यमान आर त्रिज्या, ये तो पृथ्वी की हो गई, स्मॉल एम द्रव्यमान के किसी उपग्रह को प्रक्षेपित किया जाता है। मान लो उसे ऊर्जा आपने दी है, मान लो ई, तो ये ई ऊर्जा देकर और इसको प्रक्षेपित किया इस तरह कि ये क्या करने लगे, टू आर ऊंचाई, टू आर ऊंचाई मतलब सतह से टू आर ऊंचाई पर ये जो स्मॉल एम द्रव्यमान का ये उपग्रह है ये गति करने लगे। तो ये ऊर्जा कितनी होगी, ये हमसे पूछी हुई है न्यूनतम आवश्यक ऊर्जा। तो कैसे करेंगे, तो इसको करेंगे हम ऊर्जा संरक्षण से। यहाँ पर जब हम हैं या उपग्रह जब यहाँ है तब उसके पास कौन कौन सी ऊर्जाएं हैं, एक तो वो गतिज ऊर्जा जो आपने उसे प्रदान की है, और दूसरी होगी उसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। और गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी, minus G capital M small M, पृथ्वी का द्रव्यमान, उसका अपना द्रव्यमान और केंद्र से दूरी उसकी यानी आर।
इतनी ऊर्जा होगी सरफेस पर। अब जब वो यहाँ गति करने लगेगा, यहाँ आ जाएगा जब, तब उसके पास एक वेलोसिटी इधर होगी, इसको क्या कहते हैं, कक्षीय वेग, ऑर्बिटल वेलोसिटी। और ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है G M upon R plus H, G M upon R plus H. तो G M R plus H, R तो त्रिज्या है, एच है टू आर, मतलब ये टोटल में हुआ थ्री आर। तो इसके पास एक होगी orbital speed half M V O square, और दूसरी होगी स्थितिज ऊर्जा जब वो यहाँ होगा, कितनी होगी वो, minus G capital M small M upon केंद्र से दूरी, वो होगी थ्री आर के बराबर। और अब इसमें वैल्यू डाल देते हैं पहले, E plus minus G M small M upon R, और ये होगा half M V naught square, इसका स्क्वायर मतलब जी एम अपॉन, ऑलरेडी यहाँ स्मॉल एम आ रहा है, वी ओ का वैल्यू डाल रहे हैं हम, वी ओ का square G M upon three R, ऐसा हुआ minus G capital M small M upon three R. तो ये क्वेश्चन भी डिफिकल्ट क्वेश्चंस में से थोड़ा कैलकुलेशन है, पर वो कर लेते हैं बच्चे यदि उन्हें ये पता है। ये क्वेश्चन पहले JEE मेन में आया हुआ है, इसलिए JEE मेन के भी जहाँ तक हो सके क्वेश्चंस करने चाहिए, जितने आपसे बनते हैं उतने। तो E minus G M small M upon R, इसको थोड़ा अरेंज कर लेते हैं। तो हाफ एम ये अब नहीं लिखना है क्योंकि ऑलरेडी हम लिख चुके हैं यहाँ पर। तो ये कितना हुआ, G capital M small M upon six R minus G M M upon three R. और अब इसको ले जाते हैं उधर क्योंकि यही हमें प्राप्त करना है ई। तो ई बराबर कितना, इसको उधर ले गए तो एडिशन में आएगा ये प्लस साइन के साथ, तो आप बोलें तो लिख देते हैं G M M upon six R ये आएगा, फिर प्लस साइन के साथ इसे लिख लेते हैं G M M upon R, और ऑलरेडी वहाँ है minus G M M upon three R. ऐसा सब कुछ लिखा हुआ है। लघुत्तम लेते हैं, कितना आएगा सिक्स आर, सिक्स आर, और G capital M small M कर देते हैं कॉमन, अंदर क्या आएगा सिक्स आर से भाग लगाएं तो वन, आर से लगाएं तो सिक्स, सिक्स और थ्री आर से लगाएं तो टू। तो कितना हुआ ये, ये हुआ सिक्स सिक्स फाइव हो गया ये कुल मिलाकर। तो five G capital M small M upon six R, ये होगी ऊर्जा जो आवश्यक होगी सरफेस से उसे फेंकते समय, ताकि वो थ्री आर त्रिज्या के इस इसकी इस कक्षा में घूमने लगे। तो ये इसका आंसर है। Answer is five G M small M upon six R, option one is correct. अगला क्वेश्चन, एक तीव्र चुंबकीय ध्रुव के सामने एक क्षैतिज तल पर एक चादर रखी गई है, एक बल आवश्यक है। तीव्र की जगह यहाँ लिखना था प्रबल। पहला, यदि यह चुंबक है तो चादर को वहां रखने के लिए, रखने के लिए क्या बोला हुआ है, एक बल आवश्यक है। यदि चुंबक है तो चादर को वहां रखने के लिए, एक तीव्र चुंबकीय ध्रुव के सामने एक क्षैतिज तल पर चादर रखी गई है, वो चादर यदि चुंबकीय है तो चादर को वहां रखने के लिए एक बल आवश्यक होगा, बिल्कुल ठीक, क्योंकि एक तीव्र चुंबक है, उसके सामने चुंबकीय पदार्थ की वो चादर है, तो उसका आकर्षण आएगा, उस आकर्षण के विरुद्ध हमको बल लगाना पड़ेगा यदि उसे वहां बनाए रखना है, तो ये तो सही है। यदि वह अचुंबक है तो चादर को वहां रखने के लिए बल आवश्यक होगा नहीं, क्योंकि प्रेरण ही नहीं होगा, वो चुंबकित नहीं होगी चादर, इसलिए बल की कोई आवश्यकता नहीं है। यदि यह चालक है तो चादर को ध्रुव से दूर एक समान वेग से ले जाने के लिए, तो अब वो कैसी है चालक, तो उसमें पैदा हो जाएंगी भंवर धाराएं, और भंवर धाराएं गति का विरोध करेंगी, उस, तो उस विरोध के विरोध में एक बल तो लगाना पड़ेगा यदि हमें एक समान वेग से उसे चलाना है। तो ये भी सही है, ए और सी। यदि वह कुचालक अध्रुवित है तो उसे चुंबकित नहीं कर सकते, तो फिर बल की कोई आवश्यकता नहीं होगी, यानी ए और सी इसके करेक्ट आंसर्स हैं। आंसर केवल ए व सी। अगला क्वेश्चन, एक 10 माइक्रोफैरेड के संधारित्र को चित्र अनुसार 210 वोल्ट 50 हर्ट्ज स्रोत से जोड़ा गया है। परिपथ में धारा का शिखर मान लगभग कितना है? पाई है 3.14। तो ये दिया हुआ है अप्लाइड वोल्टेज, और ये जो होता है वो होता है V R M S. V R M S कितना है वो 210 वोल्ट। इसका मतलब शिखर मान कितना होगा वोल्टेज का, तो इसका रूट टू टाइम्स ये होगा वी नॉट। ये मैंने क्यों निकाला, क्योंकि मुझे चाहिए धारा का शिखर मान यानी आई नॉट, तो वो होगा वोल्टेज का शिखर मान, और यहाँ आएगा एक्स सी, इसको क्या कहते हैं, धारितीय प्रतिघात, और ये होता है वन अपॉन ओमेगा सी। और फिर आगे इसको आगे सॉल्व करें तो ये आएगा वी नॉट ओमेगा सी। अब बस यहाँ वैल्यूज डालनी है, धारा का शिखर मान मिल जाएगा। तो V naught is 210 root two, omega कितना है, ओमेगा होता कितना है two pi F, two pi F, और ये फ्रीक्वेंसी यहाँ दी हुई है 50 हर्ट्स, तो ये हो जाएगा टू पाई फ्रीक्वेंसी 50, ये हो गया। और क्या चाहिए? और चाहिए हमको धारिता। धारिता है दस गुणा दस की घात माइनस छः। क्यों? क्योंकि माइक्रोफैरेड में दी हुई है। तो इस सबको सॉल्व करना पड़ेगा। वैसे इसमें ज़्यादातर तो ज़ीरो है, आई मीन ज़ीरो की पावर्स में आप पहले इसको सॉल्व कर लेना, ये भी दस बन जाएगा। ये पचास दूनी सौ हो जाएगा, ये हज़ार हुआ, हज़ार इसको क्या बना देगा, हज़ार इसको बना देगा ten to the power minus three, एक दस का और गुणा कर दें तो ये हो गया ten to the power minus two. मतलब अब बचता है सिर्फ इक्कीस रूट टू और क्या पाई, बस इतना बचता है। बाकी सब ये पचास तो मैंने पचास दूनी सौ करके हज़ार करके इसमें मल्टीप्लाई कर दिया है उसको। ये ज़ीरो भी अब नहीं है, यानी इक्कीस root two pi into ten to the power minus two, मतलब इसको सौ से भाग लगाना पड़ेगा, तब आपका आंसर आएगा एम्पियर में। और सॉल्व करने पर ये आने वाला है ये पॉइंट नाइन थ्री एम्पियर, ये इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन करेंगे, क्या बोल रहे हैं, point five into ten to the power eleven newton प्रति मीटर स्क्वायर यंग प्रत्यास्थता गुणांक तथा ten to the power minus five प्रति डिग्री सेल्सियस रेखीय ऊष्मीय प्रसार गुणांक की एक मीटर लंबी और ten to the power minus three metre square अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल की एक धात्विक छड़ को <clears throat> जीरो से सौ डिग्री सेल्सियस तक बिना विस्तार या मोड़ के गर्म किया जाता है, उत्पन्न संपीड़न बल कितना है? तो संपीड़न प्रतिबल वो होता है वाई अल्फा डेल्टा थीटा, और इसलिए संपीड़न बल कितना होगा तो यहाँ ए का और मल्टीप्लाई करना है, बस सब वैल्यूज डालकर इसको सॉल्व करने का काम है। अब बस वाई यंग प्रत्यास्थता गुणांक वो दिया हुआ है हमें point five into ten to the power eleven, alpha कितना दिया है, तो अल्फा दिया हुआ है ये दस की घात माइनस पाँच, और कहाँ से कहाँ तक गर्म किया है, जीरो से सौ, मतलब ये सौ आ जाएगा यहाँ। और एरिया, एरिया कितना दिया हुआ है, एरिया दिया है ten to the power minus three. बस इसका आपको गुणा करना है। तो ज़्यादातर तो आप देख रहे हैं टेन की पावर से आंसर फाइव वाला ही कोई होगा, ये या फिर ये होगा, ये दोनों हो नहीं सकते, इसको हटा सकते हैं आप कैलकुलेशन के पहले ही। ये कितना हुआ माइनस आठ, ये हुआ माइनस आठ दोनों मिलकर, और ये हुआ तेरह, तेरह में से आठ मतलब पाँच बचेगा, दस की घात पाँच, इन सबके सॉल्व होने पर दस की घात पाँच और ये पाँच बटे दस कर देते हैं इसे, पाँच बटे दस, तो ये आ रहा है बल न्यूटन में, तो ये हो गया पाँच गुणा दस की घात चार न्यूटन। और दस की घात तीन में से लिखना है तो इसे पचास लिखना पड़ेगा, fifty into ten to the power three newton. इसका मतलब ऑप्शन टू करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल लंबाई की एक लौह छड़ चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण एम है, ऐसी दी हुई है वो लोहे की छड़, इसकी लंबाई है एल और इसका चुंबकीय आघूर्ण एम है, कैपिटल एम। और हम मान लेते हैं कि इसका, इसकी जो ध्रुव प्राबल्य है वो है small M, minus small M मतलब ये साउथ पोल और प्लस स्मॉल एम मतलब ये नॉर्थ पोल। ऐसी एक दंड चुंबक है। अब क्या किया, यह लंबाई के मध्य से इस प्रकार मोड़ा गया है कि दोनों भुजाएं एक दूसरे के साथ साठ डिग्री का कोण बनाती हैं। इस नई चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण कितना है, इसको बीच से मोड़ दिया, मोड़कर मोड़कर और इस तरह कर दिया। तो ये एल लंबाई थी तो ये एल बाई टू होगी, ये एल बाई टू होगी। ये कोण बोला है साठ डिग्री, साठ डिग्री। और ये जो दिखाए थे हमने पोल्स, ये साउथ पोल इधर आ जाएगा और ये हो जाएगा नॉर्थ पोल, और इनके बीच की दूरी कितनी होगी, तो थोड़ी सी ज्योमेट्री लगाते हैं। ये तो साठ डिग्री है ही, ये दो, दोनों भुजाएं बराबर हैं तो ये सामने के कोण भी बराबर होंगे, और तीनों कोणों का योग वन एट्टी होगा, यानी हर कोण साठ डिग्री का है। इसका मतलब ये भी एल बाई टू होगा, हर कोण साठ डिग्री का मतलब समबाहु त्रिभुज बन गया। ये एल बाई टू, ये एल बाई टू, तो ये भी एल बाई टू होगा। अब हमें चाहिए क्या है, हमको चाहिए चुंबकीय आघूर्ण। तो हम क्या करेंगे, ध्रुव प्रबलता, पहले इसका चुंबकीय आघूर्ण लिखते हैं हम, वो कितना होगा, ध्रुव प्रबलता इंटू प्रभावकारी लंबाई, ये पहले की। और अब कितना हो जाएगा इसका चुंबकीय आघूर्ण, तो ध्रुव प्रबलता तो उतनी ही रही और ये लंबाई अब एल बाई टू हो गई दोनों ध्रुवों के बीच की, यानी ये होगा एल बाई टू। और इस एम एल को लिख सकते हैं कैपिटल एम, यानी ये हो गया एम अपॉन टू, यानी आंसर कौन सा हो गया, ये वाला आंसर हो गया M by two, option two is correct. ठीक है, अगला क्वेश्चन, यदि एक बैटरी से जुड़े समांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटें एक दूसरे की ओर गति करती हैं तब इसमें संचित आवेश बढ़ता है। तो ये सब चेक करना है आपको ई तक। क्या दिया हुआ है हमें, एक समांतर प्लेट संधारित्र, उसकी धारिता क्या होती है, होती है epsilon naught A upon D.
ये होती है उसकी धारिता। दूसरी बात ये कि यदि बैटरी से वो जुड़ा रहता है संधारित्र, वो जुड़ा हुआ है बैटरी से, बैटरी को नहीं हटाया है, और फिर प्लेटों को एक दूसरे से एक दूसरे की ओर गति करती हैं, मतलब डी को घटाया है, बैटरी को जोड़े रखकर और डी को कम किया है, तो ये समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता हो गई। और V कांस्टेंट रहेगा, जब तक बैटरी जुड़ी रहेगी तो V कांस्टेंट रहेगा। और हमको बताना है सबसे पहले आवेश के बारे में, तो आवेश के बारे में बताने के लिए हम लगाएं ये फॉर्मूला। क्या जानते हैं आप? ये एक ही बात कर रहे हैं। आप जानते हैं C is equal to होता है Q अपॉन V। तो V तो कांस्टेंट है और आपने D को कम किया है, D को कम किया है, और D को यदि कम करेंगे तो धारिता बढ़ जाएगी। तो V कांस्टेंट है, धारिता बढ़ गई तो आवेश भी बढ़ जाएगा। इसमें संचित आवेश बढ़ता है तो ये तो बिल्कुल ठीक बात लिखी है। इसमें संचित ऊर्जा घटती है। ऊर्जा की यदि बात करें तो ऊर्जा का ये फॉर्मूला यूज करो, हाफ क्यू वी, वी कांस्टेंट है और आवेश बढ़ रहा है, मतलब ऊर्जा भी बढ़ेगी, जबकि इसमें लिखा है घटती है, मतलब ये सही नहीं है। इसकी धारिता बढ़ती है तो दूरी कम करने पर धारिता बढ़ती है, ये सही लिखा है। इसके आवेश तथा वोल्टेज का अनुपात समान रहता है, ये हम चेक कर रहे हैं डी, आवेश और वोल्टेज का अनुपात, तो क्या होता है ये Q अपॉन V। इसको वैसे ही देख सकते हैं इस अनुपात को, Q का क्या हुआ है, Q बढ़ा है, V कांस्टेंट है, तो अनुपात भी बढ़ेगा, जबकि क्या लिखा है यहाँ समान रहता है, तो ये भी गलत है। आवेश तथा वोल्टेज का गुणनफल, मतलब Q और V इसका गुणनफल, तो V कांस्टेंट है, Q बढ़ रहा है, तो ये गुणनफल भी बढ़ेगा, तो बिल्कुल ठीक लिखा है, टोटल में ये बढ़ेगा गुणनफल, यानी ये बात सही लिखी है ना। ऑप्शन हमारे ए, सी और ई सही है, ए, सी एंड ई, मतलब ऑप्शन टू इज करेक्ट। अगला question, F is equal to क्या दिया है, alpha T square plus beta T द्वारा परिभाषित एक बल दिए गए समय टी पर एक कण पर आरोपित होता है। यदि अल्फा बीटा नियतांक हो तो निम्न में से कौन सा घटक विमाहीन है। ये चार जो दिखाए हुए एक्सप्रेशंस, इनमें से बताना है कौन सा विमाहीन है। तो पहले निकालते हैं अल्फा की विमा। अल्फा की विमा वही होगी, क्या होगी, पहले तो ये कि इसमें समांगता का सिद्धांत लगा रहे हैं, जो एफ की विमा होगी वो इनकी दोनों की मिलकर होगी, फोर्स बराबर फोर्स प्लस फोर्स।
तो अल्फा क्या होगा, फोर्स, और बल की विमा होती है M L T minus two, और यहाँ से आएगा टी स्क्वायर, यानी ये बना M L T minus four, ये अल्फा की विमा है। इसी तरह बीटा को क्या लिखेंगे, बल बटे टी, और बल क्या M L T minus two upon T, तो ये बन गया M L T minus three. तो ये अल्फा बीटा की विमाएं हो गई। हमको बताना है इनमें से कौन विमाहीन है। तो यहाँ ध्यान यदि आपका चला जाता है इस पर, अल्फा टी अपॉन बीटा पर यदि ध्यान जाता है, तो आप देख रहे हैं इस अल्फा की विमा में यदि टी का गुणा हो जाए तो ये बन जाएगा टी माइनस थ्री, और नीचे बीटा आ रहा है उसकी विमा यही है, इसका मतलब ये विमाहीन हो जाएगा। तो यदि इधर ध्यान चला गया आपका, अल्फा क्या है M L T minus four और इसमें एक टी का गुणा हुआ है, और नीचे बीटा क्या है M L T minus three, तो क्या हुआ M L T minus three और नीचे भी M L T minus three, तो ये राशि कैसी हो गई, विमाहीन। तो ये इसका आंसर है, answer two is correct, alpha T upon beta. ये पेपर कंप्लीट हुआ, आपने इसको एंजॉय किया होगा। तो इस चैनल को आगे बढ़ाने के लिए आप सब हेल्प करना मेरी, आप सीख पाएंगे मुझसे इलेवन ट्वेल्थ की पूरी physics. Thank you very much. और इसमें कुछ यदि कहीं गड़बड़ हुई हो तो वो भी आप मुझे बताना, आपको कुछ पूछना हो तो मेरा नंबर वैसे तो चैनल पर भी है, पर आप इस नंबर पर मुझसे बात कर सकते हैं यदि आपको कुछ तकलीफ़ है Physics को लेकर तब। Nine eight two six double three four five four five. Thank you very much.